हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज एक बार फिर से अपन करने जाने वाले हैं क्या? आज अपन करने वाले हैं weekly current affairs, 27 मार्च से लेकर 1 अप्रैल तक के सारे के सारे current affairs आज हम लोग देखने वाले हैं। तो क्या आप सब लोग है रेडी? और अगर रेडी है तो फटाफट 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 से आ जाइए ऑनलाइन, ताकि अपन देख सके कि आज <clears throat> क्या क्या चीज़ें हैं, है ना। और हाँ, आ गया मैं, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया। जल्दी जल्दी से आ जाइए आप लोग भी सारे के सारे। कौन कौन आया है? Always smile, good morning sir, good morning always smile. Avantika Kushwaha sir आ गए, good morning Rishu, good morning Khushi Tiwari, और कौन है? Sonali Singh good morning, Naman Bhardwaj good morning. Sir कहाँ रह गए थे? मैं रह जाता हूँ वैसे ही। Grehi good morning, Sita Rani good morning, ठीक है ठीक है, अकेला good morning, Naman Bhardwaj good morning, Srishti good morning, और कौन है? आयुष यादव गुड मॉर्निंग आपको। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आप सबका स्वागत करता हूँ मैं सीयूईटी और NDA Adda247 पर, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत सारे न्यूज़, बहुत सारे current affairs, बहुत सारा gk, बहुत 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 सारे एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस, बहुत सारे अपडेटेड वीडियोस, बहुत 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 सारा प्यार, बहुत सारे शॉर्ट्स, और आप सबकी हेल्प करता है आपके एग्ज़ाम को क्लियर करवाने में और उसके साथ साथ उसके उसमें आपके मार्क्स को रेज करवाने में। तो क्या आप सब लोग रेडी है? एकदम गुड मॉर्निंग सबको। जानवी, आयुष, प्रमोद ठाकुर, आरपी, जेपी, ठीक है ठीक है ठीक है, आयुषी, आयुष, जागृत राजपूत, सबको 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 फटाफट फटाफट से सेशन को शेयर करो ताकि और भी जने आए और, और भी जने जो है लुत्फ उठा सके। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करें, स्टार्ट करते स्टार्ट करते बिना टाइम वेस्ट करें, है ना। इंपॉर्टेंट लेक्चर है। इससे स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट। सर एक बार नाम ले लीजिए, तिंगवांग लोहाम। अच्छा ठीक है, चलो सुनो ध्यान से। स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ सुने। कल कल इसी टाइम पीरियड में आ, मतलब सात बजे अपन क्या करेंगे, अपन करने वाले हैं कंप्लीट मार्च के current affairs. ठीक है, तो कंप्लीट मार्च के current affairs करने के लिए रेडी रहना। और कंप्लीट मार्च के current affairs जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि मार्च एक ऐसा महीना है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं आपके एग्जाम में। तो कंप्लीट मार्च के लिए एकदम रेडी रहना, ठीक है। कशिश सर हम नहीं दिख रहे हैं, दिख रहे दिख रहे बॉस, अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम सलाम। ठीक है, और कोई?
Vanshika Sharma good morning, good morning सबको बहुत ज़्यादा गुड मॉर्निंग। आइए स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर से आपका सी यू ई टी और NDA Adda247 पर बहुत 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 स्वागत है। अक्षिता, राधा, सबको गुड मॉर्निंग, सबको गुड मॉर्निंग। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें कर ली है, ठीक है, लेकिन जल्दी जल्दी से आंसर देते रहना इसका। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, देखिए ज़रा क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि who among the following launched cricket fantasy sports app named Cricpe? Cricpe, Crick Cricpe नाम का जो फैंटेसी स्पोर्ट्स ऐप है ये किसने स्टार्ट किया, जल्दी जल्दी से बताइए। निम्नलिखित में से किसने क्रिकपे नाम से cricket fantasy sports app launch किया है? ऑप्शन है हमारे पास अनिल अंबानी, अश्विनी ग्रोवर, सौरव गांगुली या रवि शास्त्री। तो फटाफट फटाफट से आंसर दो और बताओ कि कौन होने वाला है इसका आंसर जल्दी से। रोज सिक्स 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 को भी गुड मॉर्निंग। ठीक है, जल्दी जल्दी से आंसर आने स्टार्ट हो गया। अश्विनी ग्रोवर के B B B B B answer आ रहे हैं सबके, शाबाश शाबाश शाबाश, सबके बी आंसर आ रहे हैं। ज्योति गुप्ता का भी आ चुका है, ग्रेह का भी आ चुका है, आयुष, नवाब एडिट्स, अरे तेरे की, अवंतिका, सबका सबका सबका, Sonali, Rishu, I S, inspiration and knowledge, good morning good morning. Anshu Maurya, Saurav Ganguly कह रही है, अरे अंशु मौर्य एल ए कटा। ठीक है, बाकी लोग जल्दी जल्दी से बताओ। B B B B B answer आ रहे हैं सबके। ठीक है, चलो तो अश्नीर ग्रोवर इसका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही आंसर है। आप लोगों को बताया था मैंने क्रिकेट फैंटेसी स्पोर्ट्स क्या होती है, तो क्रिकेट फैंटेसी स्पोर्ट्स में हम लोग क्या करते हैं, वो ड्रीम इलेवन की तरह है ना। आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पढ़ाई करिए, ये मैं कर लेता हूँ, आप जाके ड्रीम इलेवन पे टीम बना लो। ठीक है, सुना है ना वो ऐड, रोहित शर्मा आता है उसमें। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, ये <clears throat> जैसे ड्रीम इलेवन है वैसे ही क्या स्टार्ट किया गया है, क्रिक पे स्टार्ट किया, क्रिक पे। और क्रिक पे जो है ये भारत पे के को फाउंडर ने, मतलब अश्नीर ग्रोवर ने स्टार्ट किया। और क्रिक पे में आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग अपनी फैंटेसी टीम बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैच चल रहा है किसके बारे में, मैच चल रहा है मान लो सी एस के एंड आर सी बी के बीच में, ठीक है, और कल से वो भी स्टार्ट हो गया I P L, ये भी पता होगा। ठीक है, तो कल किस किस के बीच में मैच हुआ था ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ किस किस के बीच में मैच हुआ था। अब देखो सी एस के और आर सी बी दोनों के बीच में क्या चल रहा था, दोनों के बीच में आ, मैच चल रहा था। तो फैंटेसी में क्या होता है, हम लोगों को इलेवन प्लेयर्स चूज़ करने होते हैं। अब इलेवन प्लेयर्स में मान लो मैं क्या करता हूँ, धोनी को चूज़ करता हूँ सबसे पहले और धोनी को बना देता हूँ अपना कैप्टन। ठीक है, लेकिन सीन क्या है, ये ग्यारह प्लेयर्स जो है ये दोनों टीम के होने चाहिए, है ना, जो भी मुझे पसंद है, ग्यारह ग्यारह प्लेयर्स, है ना। फिर मैंने मान लो इसमें से कौन लिया, विराट कोहली भी ले लिया, ठीक है। फिर मैंने मान लो मोहम्मद सिराज भी ले लिया, ठीक है। फिर मैंने मान लो कौन, गायकवाड़ भी ले लिया, ठीक है। ऐसे क्या कर लें, मुझे और मेरे जो प्लेयर है और थोड़ा सा छोटा सा अमाउंट लगता है इसमें। अमाउंट कैसा, जैसे मान लो पचास रुपये लग गए, ठीक है, तो पचास रुपये लगा दिया मैंने, और अगर मेरी टीम अच्छी परफॉर्म करती है तो मुझे करोड़ों के इनाम भी मिल सकते हैं, वो वाला सिस्टम है। समझ में आ नहीं आ रहा? जोशी राजपूत गुड मॉर्निंग, ठीक है, चलो समझ में आया है क्या? हाँ, गुजरात जीत गई कल, ठीक है, चलो समझ में आ गया ये वाला। इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेते हैं फटाफट फटाफट से, ज़्यादा समझाऊंगे नहीं क्योंकि समझा रखा है मैंने ये, ये वाली चीज़। क्रिक पे, क्रिक पे है ना, और बॉल के ऊपर क्या है, रुपीज़ का साइन है, ये अश्नीर ग्रोवर है। देखो जल्दी जल्दी से, भारत पे को founder Ashneer Grover launched a cricket fantasy sports app जिसका नाम है क्रिक पे। The launch came before the IPL tournament which is to be commenced on thirty first March. तो कल से जो स्टार्ट हो, हुआ है क्या आईपीएल टूर्नामेंट, उससे पहले ये क्रिक पे वाला ऐप जो है वो लॉन्च किया गया था। Available on Google store and Apple store, तो गूगल और एप्पल दोनों स्टोर के ऊपर ही अवेलेबल है। It can be used by users above the age of eighteen, और अठारह साल के ऊपर की एज अगर आपकी है तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, और अगर अठारह साल से कम की एज है आपकी तो ऐप जब डाउनलोड करेंगे आप तो eighteen are you eighteen plus पूछता है, उसके ऊपर येस कर देना, तो भी आप लोग क्या कर सकते हो, इसको खेल सकते हो। And will be able to create a virtual team of cricket players, और वर्चुअल टीम आप लोग बना सकते हो क्रिकेट प्लेयर्स की। Riya Sharma good morning, good morning, बहुत टाइम बाद आई तो है ना। देखो अश्नीर ग्रोवर, और ये टाटा आईपीएल की है ट्रॉफी। जल्दी जल्दी से देखो क्या बोल रहा है। अश्नीर ग्रोवर ने क्रिक पे लॉन्च किया भारत पे के सह संस्थापक अश्नीर ग्रोवर ने एक cricket fantasy sports app Crick पे लॉन्च किया है। लॉन्च इकतीस मार्च को शुरू होने वाले आईपीएल टूर्नामेंट से पहले हुआ। किस किस पर उपलब्ध है? तो गूगल स्टोर और एप्पल स्टोर पर उपलब्ध है। इसका उपयोग अठारह वर्ष से अधिक आयु के उपयोगकर्ता कर सकते हैं और क्रिकेट खिलाड़ियों की एक आभासी टीम बनाने में सक्षम होंगे। समझ में आ गया क्या? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया, ये पेपर में आता है तो कर लेंगे हम लोग। विशाल गौतम गुड मॉर्निंग, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बढ़े आगे। Ayush Rao good morning sir, I have a question. हाँ आयुष राव क्वेश्चन पूछो भैया, ठीक है, पहले मेरे क्वेश्चन का आंसर दो। ये रहा क्वेश्चन नंबर टू हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर। Government has recently approved the installation of statue of knowledge dedicated to, तो स्टैच्यू ऑफ नॉलेज किसके ऊपर बन रहा है, फटाफट से आंसर बताओ। रोज सिक्स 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 सर पीडीएफ नहीं मिली है, पीडीएफ मिल जाएगी आज, कल वाले मिल जाएगी आज वाली, और ये आज वाले में सारा कुछ ही है तो इकट्ठा हो जाएगा सारा के सारा, ठीक है, टेंशन मत लो। हाँ S S Salim Ali good morning, good morning. चलो समझ में आ गया, समझ में आ गया, वेरी गुड। आ, इसका आंसर दो। Khushi Kumari good morning, good morning सबको, सबको, सबको बहुत सारा गुड मॉर्निंग। इसका आंसर दो जल्दी जल्दी से। श्रेयस्कर प्रजापति सर रशियन मिली? नहीं रशियन नहीं मिली।
चलो जल्दी जल्दी से आंसर दो कि गवर्नमेंट हैज रिसेंटली, गवर्नमेंट ने अभी स्टैच्यू ऑफ नॉलेज जो है वो स्टार्ट की, वो बनाने की बात करी है और स्टैच्यू ऑफ नॉलेज 14 अप्रैल को इंस्टॉल होने वाला है। तो मुझे बताओ कि सरकार ने हाल ही में किसको समर्पित किया है स्टैच्यू ऑफ नॉलेज और इसकी स्थापना कहाँ पर होने वाली है, दोनों चीज़ बताओ मुझे। ऑप्शन है doctor A P J Abdul Kalam, doctor Homi Bhabha, doctor B R Ambedkar या मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो फटाफट फटाफट से आंसर आने चाहिए और बताओ क्या आंसर क्या है। आ, किसका आंसर आया है? ज्योति गुप्ता, हसन रजा और क्या नाम है इसका, आलोक। अरे आलोक अपने आईडी का नाम ठीक करो यार, ये रोज सिक्स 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 क्या लिख रखा है। अकेला पूछ रहा है सी ए क्या। और यहाँ पे आर्टिस्ट निशा चौहान, आयुष यादव, नीलम मिश्रा, डिम्पल पाल, गुड्डू भैया, अभिषेक, सबके सबके सी आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर जो है इनके नाम पर आ, इनके नाम पर क्या किया गया है, इनके नाम पर बना दिया गया है क्या, स्टैच्यू ऑफ नॉलेज। लेकिन अभी तक इसका उद्घाटन नहीं हुआ है। इसका उद्घाटन कब होगा? इसका उद्घाटन होगा थर्टीन अप्रैल को, जिस दिन डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर की क्या है, बर्थ एनिवर्सरी है। लेकिन बर्थ एनिवर्सरी इनकी चौदह अप्रैल को है, एक दिन पहले इसका उद्घाटन होगा। हेलीकॉप्टर आएगा, हेलीकॉप्टर क्या करेगा, फूल वगैरह बरसाएगा, ठीक है। इस इस आ, उत्सव का या इस मोमेंट को कॉमेमोरेट करने के लिए। और 14 अप्रैल से ये हम लोगों को दिखेगा। लगभग 71 फीट बड़ा है और फाइबर से बना हुआ ये। आइए जल्दी जल्दी से देखते हैं। लातूर महाराष्ट्र, बिल्कुल सही बताया किसने, श्रेयस्कर प्रजापति, लातूर महाराष्ट्र में है ना। आइए इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं। देखो कुछ इस तरीके का बनेगा, ठीक है। भारत का संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इनके हाथ में है। देखो क्या बोला, government of India approved the installation of statue of knowledge dedicated to Ambedkar और 75 फीट, कितना ऊंचा है तो 75 फीट ऊंचा जो है ये स्टैचू है of doctor B R Ambedkar will be unveiled in Latur Maharashtra. ये इंपॉर्टेंट है, अगर लातूर के बारे अगर पूछे कि ये स्टैचू ऑफ नॉलेज कहाँ बनने वाला है तो लातूर महाराष्ट्र में बन रहा है ये, ठीक है। Latur Maharashtra on thirteen April. The statue will be elected will be erected the statue will be erected a day before his 131st birth anniversary in doc in doctor Baba Saheb Ambedkar park Latur, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि डॉट कहाँ पे इरेक्ट किया जाएगा इस स्टैचू को, तो इसको इरेक्ट किया जाएगा in doctor Baba Saheb Ambedkar park जो कि लातूर में है। और कब किया जाएगा, तो इनका वन थर्टी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी है उसके एक दिन पहले, ठीक है, मतलब थर्टीन अप्रैल को। It has been constructed using fibre as the primary material, और फाइबर जो है इसमें प्राइमरी मटेरियल की तरह यूज किया गया है। On April 14 to commemorate the occasion a helicopter will shower the statue with flower petals. और आर्टिस्ट इसके कौन है, अक्षय हल्के है। टोटल 25 मेंबर से कुछ इसमें इसको बनाने में, लेकिन इसका आर्टिस्ट कौन है मेन, अक्षय हल्के, ठीक है। तो अक्षय हल्के का नाम याद रखना। Khushi Singh lifestyle, good morning.
ठीक है, देखो इधर हिंदी में देख लो एक बार फटाफट फटाफट से क्या बोल रहा है ये। तेरह अप्रैल को महाराष्ट्र के लातूर में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की 75 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा। लातूर के डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर पार्क में उनकी 131वीं जयंती से एक दिन पहले प्रतिमा का चुनाव किया जाएगा। प्राथमिक सामग्री के रूप में फाइबर का उपयोग करके इसका निर्माण किया गया है। 14 अप्रैल को इस अवसर को मनाने के लिए एक हेलीकॉप्टर प्रतिमा पर फूलों की पंखुड़ियाँ बरसाएगा। कलाकार इसके हैं अक्षय हल्के। ठीक है, आई होप समझ में आ गया तुम लोगों को। ये वाला देख लो, father of the Indian constitution बोला जाता है डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर को। ठीक है, तो ये क्या बोलता है, बी आर अंबेडकर जूरिस्ट थे, इकोनॉमिस्ट थे, पॉलिटिशियन थे, सोशल रिफॉर्मर है। डेथ इनकी 6 दिसंबर 1956 को हुई है और बर्थ इनका 14 अप्रैल को है। ठीक है, was the principal architect of constitution of India, constitution of India के प्रिंसिपल आर्किटेक्ट थे, है ना। सर आपका क्लास करके मजा आ जाता है, Vishal Gupta, thank you so much. Anupama प्रणाम आपको। Served as independent India first law minister, ये इंपॉर्टेंट है, ये स्टैटिक gk का पार्ट है कि ये इंडिपेंडेंट इंडिया के सबसे पहले लॉ मिनिस्टर थे, first law minister of India कौन है, डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। आई क्या बोलता है, campaign against untouchability and discrimination of Dalits, women and labour. तो किसके किसके अगेंस्ट में काम किया है इन्होंने? इन्होंने अनटचेबिलिटी की, छुआछूत के अगेंस्ट में काम किया है, डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में काम किया है। किस किस के? आ, जो दलितों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था, वीमेन के साथ और लेबर के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन होता है आज भी, तो उनके खिलाफ आवाज़ उठाते थे डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। सरनेम इनका पहले क्या था, अंबावदेकर था, अंबावदेकर, जो कि अंबावदे एक जगह का नाम है महाराष्ट्र में, ठीक है। लेकिन बाद में अंबेडकर को चेंज हो गया था और बाद में इन्होंने 1956 में आ, क्या मरने से पहले बुद्धिज़्म, बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गए थे, जिसकी वजह से बहुत सारे दलित क्या हो गए थे, बुद्धिज़्म के, बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गए थे। और इनकी किसी, इनकी कोई किताब का नाम पता है क्या तुम लोगों को? Annihilation of caste, annihilation of caste इनकी किताब का नाम है, ठीक है। तो लिख लेना कहीं पर, एनहिलेशन, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट इनके किताब का नाम है, ठीक है। समझ में आ गया? समझ में आ गया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बताओ कि सर आता है सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं। ये तो आप हिस्ट्री में भी पढ़ाए थे सर, ओके ओके ओके, चलो sir. One question I am having, Akshita जल्दी जल्दी से पूछो क्या क्वेश्चन है आप लोगों का, समझ में आया तो मुझे दिखाओ अपने अंगूठे। सर आज आप सीरियस हो क्या? अरे नहीं नहीं सीरियस नहीं हूँ मैं, नींद में हूँ आज। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर देखो क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन में है, which Indian team won the Asian kho kho championship title 2023। मेरे फोन नहीं है, मेरे आ, मैसेज मत करो अब भेजना। अरे ये आंसर बताओ बे एनडीए वालों, जल्दी जल्दी से। एनडीए वालों का आंसर सीयूईटी वालों से पहले आ जाना चाहिए। Which Indian team won the Asian kho kho championship title 2023? किस भारतीय टीम ने एशियन खो खो चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? Women's team, men's team, transgender team, none. फटाफट फटाफट से आंसर दो।
Death 1956। He also talked about separate electorate, but with Mahatma Gandhi's advice he joined the Congress. हाँ, सेपरेट इलेक्टोरेट दलितों के लिए कैंसिल करवानी पड़ गई थी महात्मा गांधी की वजह से, वो बताऊंगा, अलग टॉपिक है उसका, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कशिश का आंसर आ गया है, ठीक है, बोलूंगा नहीं लेकिन, ठीक है। मनीषा का सी आ रहा है, नितेश का सी आ रहा है, सबका आंसर आ रहा है सी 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 और बोथ ए एंड बी। जिसने जिसने वीडियो देखी है वो सारे के सारे बोल रहे हैं कि सर ए एंड बी दोनों आंसर है, और जिसने नहीं देखी वो आंसर दे रहे हैं कि सर सी आंसर है, सी आंसर है। तो जिस जिसने आंसर दिया है सी, उन सबका आंसर ए ए ए ए कटा। बार बार बोलने के बावजूद कि सी तो सी तो सी तो डेस्पासीतो कटता ही है, लेकिन मानते कहा हो तुम लोग। आंसर क्या है इसका? बोथ ए एंड बी। तो इंडिया की विमेंस और मेंस दोनों की दोनों टीम जो है वो जीत चुकी है क्या? एशियन खो खो चैंपियनशिप, ठीक है, दोनों की दोनों। और सबसे खतरनाक बात है कि जैसा दोनों के दोनों मेंस टीम और विमेन टीम पूरे के पूरे टूर्नामेंट में हारी नहीं है। दोनों के दोनों का फाइनल नेपाल के साथ था और दोनों के दोनों ने नेपाल को उठा के फेंक दिया है और इंडिया जो है वो पराजित, मतलब इंडिया जो है वो जीत चुका है। जल्दी जल्दी से देखो क्या क्या सिस्टम है। यह है इंडिया की विमेन टीम, यह है इंडिया की मेल टीम और यह है चैंपियनशिप जो कि तुमुलपुर आसाम में हो रही थी, ठीक है। आइए फटाफट से देखो क्या बोल रहा है। India won both men's and women's Asian Kho Kho championship title 2023। Indian men's and women's teams clinch the titles at the fourth Asian Kho Kho Championships that concluded at Tamulpur in Assam's Baksa district. तो आसाम में हुई थी, ऐसे याद रख लो बस, ठीक है। आसाम के कौन से डिस्ट्रिक्ट में हुई थी याद जरूरत नहीं है। तुमुलपुर भी नहीं आएगा पेपर में, आएगा क्वेश्चन तो सिंपल ही पूछेगा कि एशियन खो खो चैंपियनशिप कहाँ पर हुई थी, तो एशियन खो खो चैंपियनशिप तुमुलपुर में हुई है जो कि आसाम में है, ठीक है। बक्सा डिस्ट्रिक्ट वगैरह याद रखने की भी जरूरत नहीं है, तुमुलपुर भी याद रखने की जरूरत नहीं है, आसाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, men's team defeated Nepal by an inning and six point. तो जो मेंस टीम है उसने नेपाल को हरा दिया एक इनिंग और छः पॉइंटों से, ठीक है। लेकिन विमेन टीम का रिजल्ट देखो, तो विमेन टीम देखो, है ना, नारी शक्ति देख लो तुम कैसी है। Women's team defeated Nepal by an inning and thirty three points. दोनों ने नेपाल को हराया, मेंस टीम ने मेंस टीम नेपाल को हराया, विमेन टीम ने विमेन टीम नेपाल को हराया, लेकिन इन्होंने वन इनिंग एंड सिक्स पॉइंट्स है, लेकिन विमेन ने, विमेन है ना, करते हैं ना तुम लोग, देखो विमेन ने कैसे हराया, विमेन ने हराया कैसे, one inning and thirty three point से। India remained unbeaten in both the categories throughout the tournament, और इंडिया जो है अनबीटन रही है, मेन टीम भी और विमेन टीम भी पूरे के पूरे टूर्नामेंट में। और टोटल नौ कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था इस इवेंट में और इंडिया जो है वो खतरनाक तरीके से जीती है, ठीक है। हिंदी में देखें एक बार, हिंदी में देखें, आओ जल्दी हिंदी में देखते हैं क्या है सिस्टम। ये देखो।
Team India in both men's and women's team won the title of fourth Asian Kho Kho championship. ये देखो, ये है विमेंस टीम, ये है मेंस टीम, ये है मेंस टीम, ये है विमेंस टीम, दोनों के दोनों चैंपियन बन के उभरे हैं। ठीक है, देखो इधर क्या हो रहा है। भारत ने पुरुष और महिला दोनों एशियाई खो खो चैंपियनशिप का खिताब 2023 जीता। भारतीय पुरुष और महिला टीमों ने असम के बक्सा जिले के तामुलपुर में संपन्न चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप में खिताब जीता। पुरुष टीम ने नेपाल को एक पारी और छह अंकों से हराया। महिला टीम ने नेपाल को एक पारी और 33 अंकों से हराया। भारत पूरे टूर्नामेंट में दोनों श्रेणियों में अजेय रहा। इस आयोजन में कुल नौ देशों ने भाग लिया था। समझ में आ गया क्या? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, पेपर में आता तो कर जाएंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आ, बताओ जल्दी जल्दी से समझ में आएगा। सर इनिंग का क्या मीनिंग है? इनिंग का मतलब क्या होता है? पारी, है ना। जैसे पहले बैटिंग करते हैं अपन, ठीक है, तो वो फर्स्ट फर्स्ट इनिंग हो गई, ठीक है, फिर बाद में बॉलिंग होती है, वो दूसरी इनिंग हो गई, तो एक इनिंग में ही हरा दिया इनको, पेल दिया, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ सुनो, अपन पिछली बार कहाँ तक गए थे लाइव में? 244 बच्चे आए थे अपने पास पिछली बार, 244 हाईएस्ट था पीक अपना। तो अपने को इस बार क्या करना है, 250 बच्चा लाना है, ठीक है। कॉन्करेंट व्यूवर्स कितना है अभी? 179 है। अपने को कहाँ तक जाना है? 250 तक, ठीक है। तो जिसने शेयर नहीं किया अभी तक, फटाफट फटाफट से शेयर करो, दिल टूट जाएगा भाई का वरना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट फटाफट से। Prime Minister Modi recently addressed one world TB summit at, तो वन वर्ल्ड टीबी समिट जो है ये कब कब आ, क्या किया है, एड्रेस किया था प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। पीएम मोदी ने हाल ही में वन वर्ल्ड टीबी समिट को कहाँ संबोधित किया, कहाँ संबोधित किया? फटाफट फटाफट से आंसर दो। Reena Rajput good morning, answer दो मुझे जल्दी जल्दी से इसका। सर आपसे कुछ पूछना है सर। हाँ आरपी पूछो। सर न्यू बैच में लाइव क्लासेस में है क्या? हाँ हाँ लाइव क्लासेस में हूँ, लेकिन पॉलिटिकल साइंस पढ़ा रहा हूँ मैं, ठीक है। चलो ऑप्शन है हमारे पास नोएडा, मुजफ्फरनगर, वाराणसी और गोरखपुर। जल्दी जल्दी से आंसर दो। सर बोर्ड एग्जाम है आज। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आंसर तो वाराणसी, वाराणसी, वाराणसी के आंसर आ रहे हैं। योगिता जोड़े, मनीषा, आयुष, रुचि यादव, ठीक है, कशिश झा, वशिका, वंशिका शर्मा, एस एस सलीम अली, सबका सबका। हिस्ट्री पॉलिटिक्स की भी क्लासेस ऑनगोइंग लाइव, हाँ मैं लाइव ही लूँगा, ठीक है ठीक है ठीक है। रिशु का आंसर बी आ रहा है। अरे रिशु कहाँ से, मुजफ्फरनगर कटा, ठीक है। जल्दी जल्दी से फटाफट फटाफट से सी आंसर आ रहा है आदि जैन का, बिल्कुल सही है। तो वाराणसी, अरे प्राइम मिनिस्टर मोदी की तो ये क्या है, लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी है ना वाराणसी। देखो लोकसभा यहाँ यहीं से तो जीते हैं, लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ किसकी, Constituency of PM Modi. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है ये इलेक्शन किसने जितवाया इनको? वाराणसी वालों ने तो जितवाया है, और वाराणसी वाले ने जितवाया तभी तो लोकसभा में बैठे और प्राइम मिनिस्टर बने, ठीक है। तो अपनी जगह पर ही करेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने क्या करा था, वन वर्ल्ड टीबी समिट जो है इसको संबोधित किया था कहाँ पर, वाराणसी में। और मैंने तुम लोगों को बताया था कि वाराणसी को वाराणसी क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर दो रिवर्स फ्लो होती है, एक का नाम है वरुण, एक का नाम है अस्सी, और वरुण और अस्सी दोनों मिलाकर बनती है वाराणसी, ठीक है। चलो देखो इधर देखो, है ना, सब इनॉग्रेट कर दूंगा। कौन? Prime minister Modi. Prime minister Modi to inaugurate one world TB summit 2023 in Varanasi. देखो क्या बोल रहा है ये, Modi on twenty fourth March address the one world TB summit at Varanasi. तो 24 मार्च को इन्होंने क्या किया, 24 मार्च को हम लोगों ने मनवा-, मनाया था वो क्या, world TB, world TB day है ना, इंटरनेशनल टीबी डे, ठीक है। आ, ट्यूबरकुलोसिस के बारे में हम लोगों ने किया था, हम लोगों ने किया था इंडिया में हर दो मिनट में एक टीबी का पेशेंट मर जाता है, ठीक है। तो वही सारी की सारी बात। तो मोदी जी ने क्या करा है, आ, एक वन वर्ल्ड टीबी समिट जो है उसके, उसको एड्रेस किया है और दुनिया वालों को बताया किसके बारे में, टीबी के बारे में, और उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है ना। जब बड़ा लीडर बताता है कोई चीज़ तो लोग सुनते हैं उसकी बात। देखो क्या बोल रहा है, it was organised by the ministry of health and family, family welfare. तो ministry of health and family welfare ने इसको क्या किया, ऑर्गेनाइज करवाया था। एंड स्टॉप टीबी पार्टनरशिप, और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, स्टॉप, स्टॉप टीबी पार्टनरशिप, ठीक है। तो दुनिया, हमारा उद्देश्य क्या है कि टीबी को कंप्लीटली ख़त्म कर देना, ठीक है। तीसरा क्या बोल रहा है, more than thirty countries participate in the event. तो 30 से भी ज़्यादा कंट्रीज़ के अलग अलग डेलीगेट्स इसमें आए हुए थे। The prime minister launch the TB free panchayat initiative, और बहुत सारे इनिशिएटिव स्टार्ट करे जिसमें इन्होंने बोला कि हम लोगों को पूरे इंडिया पे एक साथ फोकस नहीं करना है। जो सरपंच होते हैं गाँव, गाँव वाले, उन लोगों, उन लोगों को क्या करना है, सरपंच होते हैं, चौधरी होते हैं, है ना, या फिर क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, गाँव का, गाँव का सरपंच, गाँव का और क्या बोला जाता है, आ, सचिव, अरे क्या बोलते हैं उसको, ठीक है, जो भी बोलते हैं, ठीक है। तो गांव का जो सरपंच होता है, ठीक है, आ, प्रधान, प्रधान, गांव का प्रधान, ठीक है। तो गांव का जो प्रधान होता है, सरपंच होता है, उसको क्या करना है, उसको ये इंश्योर करना है कि उसके गांव में टीबी के बारे में सबको पता हो, ठीक है, और टीबी से बचने की सारी सारी चीज़ें पता हो, और अर्ली चेकअप हो जाए ताकि ट्यूबरकुलोसिस से बचा, बचा जा सके। समझ में आ रहा नहीं आ रहा, ठीक है। ये सारी की सारी बात है। हिंदी में देखो क्या बोल रहा है, हिंदी में देखो क्या बोल रहा है, फिर ये भी बता देता हूँ। ये बोल रहा है कि मोदी ने 24 मार्च को वाराणसी में वन वर्ल्ड टीबी समिट को संबोधित किया। ये स्वास्थ्य और परिवार और कल्याण मंत्रालय और स्टॉप टीबी पार्टनरशिप द्वारा आयोजित, आयोजित किया गया था। इस आयोजन में 30 से अधिक देशों ने भाग लिया। पीएम ने टीबी मुक्त पंचायत पहल की शुरुआत की। समझ में आया क्या? एक बार फटाफट फटाफट से यहाँ पर देखते क्या है। Prime minister Narendra Modi ji to address one world TB summit, ठीक है। लॉन्च किया था किस, लॉन्च किया है टीबी मुक्त पंचायत इनिशिएटिव। तो क्या स्टार्ट किया इन्होंने? टीबी मुक्त पंचायत इनिशिएटिव को भी लॉन्च किया था इन्होंने। इसके साथ साथ क्या बोल रहा है, इंडिया की एनुअल टीबी रिपोर्ट 2023 भी इन्होंने निकाली है। Officially roll out shorter TB preventive treatment, और इन्होंने क्या बताया कि शॉर्ट टाइम में टीबी को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है उसके बारे में बताया इन्होंने, ठीक है। Office lay the foundation stone for NCDC lab, तो एनसीडीसी लैब टीबी को चेक वगैरह करने के लिए इन्होंने उसका क्या रखा है, नींव भी रख कर आए। और inaugurate site for metropolitan public health surveillance unit unit और इनॉग्रेट करके आए एक साइट किसके लिए, एक पब्लिक हेल्थ सर्विलेंस यूनिट के लिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें इन्होंने कहा करी है, वाराणसी में करी है। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। सर हिस्ट्री की शाम को क्लास होगी? बिल्कुल हिस्ट्री की क्लास होगी आ, शाम को सात बजे एनडीए वाले पे, है ना। चलिए समझ में आ गया क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। बहुत सारे क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा सा तेजी से बढ़ते हैं अपन। India and which country held the joint maritime exercise Konkan in the Arabian Sea. तो कोंकण, कोंकण वाली एक्सरसाइज जो है ये इंडिया और किस कंट्री के बीच में हुई है, जल्दी जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट से, जल्दी जल्दी से बताओ। India and which country held the joint maritime exercise Konkan in the Arabian Sea. Bharat और किस देश ने अरब सागर में संयुक्त समुद्री अभ्यास कोंकण का आयोजन किया? ऑप्शन है हमारे पास फ्रांस, रशिया, यूके या यूएसए। फटाफट फटाफट से आंसर दो जल्दी से जल्दी से। सोनम कह रही है पैल्पेबल, ओके। यूके, खुशी कह रही है, अंशिमा यूके, ठीक है। जागृत राजपूत यूके, सृष्टि यूके, सबके answer UK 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 आ रहे हैं। ज्योति गुप्ता का आया है बी, रशिया। अरे ज्योति गुप्ता रंग, ठीक है। कशिश झा का यूके आया है, मनीषा देवी फ्रांस। अरे क्या हो गया भैया, कटा, ए तो कटता ही है, सी सी कटता और ए ए ए, ए कटा भी है, है ना, ठीक है। बी अमन कुमार पाल यूएस, अरे क्या हो गया भैया, यूके आंसर इसका, यूके यूके यूके, है ना। United Kingdom, United Kingdom England के साथ होती है हमारी एक्सरसाइज कौन सी, कोंकण एक्सरसाइज। और कोंकण के बारे में मैंने तुम्हें बताया था कि इंडिया में चार कोस्ट है, चार कोस्ट है ना इंडिया में। देखो कौन से कौन से कोस्ट है, देखो इधर, इधर देखो अच्छे से। ये है हमारे पास क्या, ये ऐसा कुछ गुजरात वाला इलाका है मान लो, ठीक है। और गुजरात वाले इलाके से लेके गोवा वाले इला, इलाके तक है ना, ये मान लो क्या है, गोवा है। तो गुजरात से लेकर गोवा तक ये वाला जो कोस्ट है इसको कोंकण कोस्ट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कोंकण कोस्ट, ठीक है। और यहाँ से लेके नीचे तमिलनाडु, ये सॉरी केरला तक, इस वाले को क्या बोला जाता है, इस वाले को बोला जाता है मालाबार कोस्ट, मालाबार, ठीक है। तो मालाबार भी एक्सरसाइज होती है ना, और मालाबार एक्सरसाइज किस किस के बीच में होती है जल्दी से बताओ मुझे लाइव चैट में, ठीक है। फिर फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ नीचे से लेके यहाँ तक विशाखापट्टनम तक ये चलता है कोरोमंडल कोस्ट, कोरोमंडल कोस्ट, ठीक है, और विशाखापट्टनम से लेकर ऊपर तक मतलब ओडिशा तक, ठीक है, ये चलता है कौन सा, नॉर्दर्न, नॉर्दर्न सरकार, नॉर्दर्न सरकार, या इसी को क्या बोला जाता है, नॉर्दर्न सिरकार बोलते थे अंग्रेज, है ना, जो ब्रिटिशर्स वगैरह थे वो, वो लोग क्या बोलते थे, नॉर्दर्न सिरकार, नॉर्दर्न सिरकार बोलते थे। तो ये चार कोस्ट है इंडिया के, ये याद रखना, ठीक है, पेपर में किसी भी तरीके से पूछे तो पता होना चाहिए। समझ में आ रहा नहीं आ रहा, है ना। हाँ, मालाबार इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में, अच्छा ठीक है, कोंकण कोस्ट समझ में आ गया, मालाबार कोस्ट समझ में आ गया। आंसर क्या है इसका, कोंकण। अब देखो कोंकण कोस्ट के साइड में क्या है, इधर अरेबियन सी है, है ना, ये भी याद रखो। यहाँ क्या है, यहाँ है देखो अरेबियन सी है क्या, ये रहा अरेबियन सी। यहाँ नीचे देखो क्या है, यहाँ पर है इंडियन ओशन, आगे ना, और यहाँ पर क्या है, ये सारा के सारा बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। तो अगर ऐसा भी क्वेश्चन आ जाए क्या स्टैटिक gk वाले में कि कोरोमंडल कोस्ट किस रिवर बॉडी के पास है, तो बे ऑफ बंगाल के पास है, या बे ऑफ बंगाल में ही है, ठीक है। मालाबार कोस्ट कहाँ पर है, तो अरेबियन सी में, कोंकण कोस्ट अरेबियन सी में है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, ठीक है। चलो देखो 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 क्या बता रहा है, फटाफट फटाफट से देखते हैं अपन। देखो ठीक है, दिख रहा है इंडिया और यूके वाले लोग अलग अलग दिख रहे हैं दोनों के दोनों। India and UK held the joint maritime exercise Konkan. The annual bilateral maritime exercise Konkan between the Indian Navy and UK Royal Navy was held off the Konkan coast in the Arabian Sea. देखो क्या बोल रहा है, कोंकण कोस्ट कहाँ पर, अरेबियन सी में। मैंने बता दिया कि अरेबियन सी में कैसे है, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि एनुअल बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। एनुअल बायलैटरल का मतलब क्या है कि हर साल होती है एक्सरसाइज, और बायलैटरल एक्सरसाइज मतलब दो कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। क्या नाम है, कोंकण और इंडियन नेवी के बीच में होती है, इंडियन नेवी और रॉयल नेवी ऑफ यूके के बीच में। INS Trishul, a guided missile frigate, and HMS Lancaster, a type of 23 guided missile frigate, participate in it. तो इंडिया की तरफ से कौन है, आईएनएस त्रिशूल जो हमारी फ्रिगेट है, ये हमारी जो बोट है, उसने पार्टिसिपेट किया है। और उनकी तरफ से एचएमएस लैनकास्टर जो कि उनकी गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट है, इन दोनों ने इस पे पार्टिसिपेट किया है। Konkan series of exercise was started in 2004। तो ये वाली एक्सरसाइज जो है वो 2004 से लगातार चलती आ रही है। और इंडिया और यूके के बीच में होने वाली दूसरी एक्सरसाइज कौन सी कौन सी है, तो ये बोला कि एक्सरसाइज इंद्रधनुष, इंद्रधनुष, तो एक्सरसाइज इंद्रधनुष जो है ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है इंडिया की और यूके की। और इसके साथ साथ अजय वॉरियर, अजय, अजय वॉरियर जो है ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होती है इंडिया और यूके के बीच में, याद रखना, ठीक है। हाँ जर्विश कुल, प्रणाम प्रणाम, कैसे हो तुम, ठीक है। ये देखो ज़रा, ठीक है, इंडिया वाले लोग खूबसूरत लग रहे हैं काफ़ी, और यूके वाले लोग तो अच्छे लगते ही नहीं है कभी, है ना, खास करके लड़कियां बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है यूके की, है ना।
बाकी हाँ देखो मत, देखो इधर आगे चले, हिंदी में देखिए एक बार, देखो हिंदी में, ठीक है। देखो क्या हो रहा है, भारत और यूके के ने संयुक्त समुद्री अभ्यास कोंकण आयोजित किया। भारतीय नौसेना और यूके की रॉयल नेवी के बीच वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोंकण अरब सागर में कोंकण तट पर आयोजित किया गया था। आईएनएस त्रिशूल एक गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट और एचएमएस लैंकास्टर टाइप तेईस गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट ने इसमें भाग लिया। कोंकण अभ्यास श्रृंखला की शुरुआत 2004 में हुई थी। भारत और ब्रिटेन के बीच अन्य अभ्यास इंद्रधनुष व्यायाम होता है, वायुसेना का व्यायाम है जो, और अजय वॉरियर संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, ये रहा है ना, ये रहा। अच्छा मैं तो बताया था ना कि हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया नीचे भी है काफ़ी। क्यों नीचे है? देखो ये देखो, इंडिया वाले सारे के सारे सैड है, दिख रही है क्या? देखो ये सैड है बंदा बेचारा, ये सैड है, ये सैड है, हैप्पीनेस इंडेक्स में इसलिए नीचे है अपन, ठीक है। दूसरी तरफ देखो, ये देखो सब हंस रहे हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये फर्क पड़ता है, समझ में आया नहीं है? ठीक है, चलो बड़े आगे, समझ में आ गया क्या? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। Kajal Jha good morning, good morning, ठीक है। Sir bilateral maritime exercise with different countries, अकेला तुम्हारा आधा ही मेरे को वो दिख रहा है यार, पूरा नहीं दिख रहा है। एक सेकेंड रुको, एक सेकेंड रुको, मैं देखता हूँ तुम्हारा क्या मैसेज है। Sir maritime exercise India with different countries tell that too. हाँ मैं अलग से सेशन नहीं ले आऊँगा इसके ऊपर, ठीक है, टेंशन मत लो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बढ़ रहे हैं, समझ में आ गया सबको? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर क्या है, जल्दी जल्दी देखो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the government of India will attempt to open corridor for dash in POK for devotees, ठीक है। तो किस चीज का आ, क्या बोल रहे हैं उसको, इंडिया की गवर्नमेंट जो है, इंडिया की गवर्नमेंट जो है उसने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को कहा है कि एक कॉरिडोर खोल दो हमारे लिए। तो किस चीज़ का कॉरिडोर खोलने के लिए बोला है, यही यही बताना है, है ना। The government of India will attempt to open corridor for dash in Pakistan occupied Kashmir for devotees. Bharat सरकार भक्तों के लिए पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में डैश के लिए गलियारा खोलने का प्रयास कर रही है। तो किस चीज़ के लिए गलियारा खोलने का प्रयास कर रही है, फटाफट से आंसर दो। Raghunath temple, Kheer Bhawani temple, Sharika Devi temple या शारदा पीठ टेम्पल। फटाफट फटाफट से आंसर आना चाहिए। और स्टबन बालिका ने बिना रुके आंसर दिया है डी। सर हिस्ट्री की शाम को क्लास होगी एंड स्टैटिक gk कब स्टार्ट होगा? स्टैटिक gk कंटिन्यू हो जाएगा अपना बड़ी जल्दी, और हिस्ट्री की क्लास शाम को छः बजे आ, आ, उस पर होगी। छः बजे नहीं लूँगा यार, सात बजे ले लेता हूँ, है ना, रोज़ा है तो मुझे रोज़ा खोलना होता है, तो देखते हैं अपन, ठीक है। चलो आंसर तो इसका ढाई सौ, आज अपने ढाई सौ हो गए, शाबाश, तीन सौ का टारगेट है अब, ठीक है। चलो दो सौ पिचहत्तर हो जाएंगे ना तो शायरी सुनाऊंगा, टू सेवेंटी फाइव पे शायरी सुनाऊंगा, याद रखना, ठीक है। शारदा पीठ, शारदा पीठ, शारदा पीठ आंसर आ रहा है सबका, सबका आंसर शारदा पीठ आ रहा है। चलो बिल्कुल सही बात है, आंसर क्या है इसका, हंड्रेड परसेंट शारदा पीठ है। अब ध्यान सुनो, शारदा पीठ समझाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज समझाता हूं मैं तुम लोगों को। मैं यहाँ पे कश्मीर बना रहा हूँ, देखो जरा।
ठीक है, कुछ इस तरीके का। अगर किसी को लगे कि सर अच्छा नहीं बना रहे तो कोई बात नहीं, तुम लोग गलत हो, मैं तो अच्छा, मैं, मैं मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है, ठीक है, इतनी अच्छी ड्राइंग है कोई नहीं बनाता इतना अच्छा ड्राइंग, ठीक है। देखो इधर आओ, देखो इधर, देखो देखो देखो, कुछ इस तरीके का है कश्मीर मान लो, ठीक है। तो इंडिया के पास कितना कश्मीर है वो देख लेते हैं अपन, है ना, ओरिजिनल चीज़ें देखते हैं कि इंडिया के पास कितना कश्मीर है। तो देखो इधर ऐसा है कुछ, ये वाला एरिया जो है, ये वाला, ये वाला एरिया, ये देखो ये वाला है ना, इसको कहते हैं अपन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो कि हमारे पास नहीं है, और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पाकिस्तान के पास है, ठीक है, पता ही चल रहा है नाम से। पाकिस्तान, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को कहता है कि ये आज़ाद कश्मीर है। क्या कहता है पाकिस्तान इसको? आज़ाद कश्मीर कहता है, ठीक है। इकोनॉमी इनकी संभल नहीं रही है, ठीक है, आज़ाद कश्मीर है ये, देखो, ठीक है। दूसरी तरफ देखो क्या है, दूसरी तरफ एक ये वाला रीजन है, ये देखो ये वाला, या थोड़ा सा और बड़ा कर लो, ये वाला रीजन, ठीक है। ये जो पूरा के पूरा रीजन है ये वाला, इसको कहते हैं अक्साई चीन, अक्साई चीन। और ये जो अक्साई चीन वाला रीजन है, अक्साई चीन वाला रीजन थोड़ा सा बड़ा कर सकते हो इसको और, ठीक है। ये जो अक्साई चीन वाला रीजन है ये चाइना के पास है, ये चाइना ने छीन रखा है हम लोगों से, ठीक है। और हमारे पास जो मेन है वो ये है, ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया, ठीक है। और ये इसको भी अपन ने बांट दिया, ये जम्मू एंड कश्मीर है हमारा, और ये लद्दाख है, ठीक है। अब ध्यान सुनो, है तो पूरा कश्मीर अपना ही, लेकिन ऐसे ऐसे रियल सिचुएशन है इसकी, ठीक है। दूसरी चीज़ सुनो, एक और चीज़ बता देता हूँ मैं आप लोगों को कि ये वाला जो एरिया है, ये वाला, ये वाला एरिया जो मैंने रेड कलर से बनाया है, ये वाला एरिया पाकिस्तान ने दे रखा है किसको? पाकिस्तान ने दिया दे रखा है चाइना वालों को, ठीक है। ये वाला एरिया रेड वाला पाकिस्तान ने चाइना को दे रखा है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, ये वाला एरिया जो है, ये, ये वाला एरिया, ये इसको अपन सियाचिन ग्लेशियर कहते हैं, सियाचिन ग्लेशियर। और ये जो सियाचिन ग्लेशियर है ये highest battle ground of the world है। क्या है? Highest battle ground of the world है, highest battle ground of the world, ठीक है। और ये 1999 के बाद इंडिया के कब्जे में आ चुका है, और इंडिया इसके ऊपर क्या करता है, कंट्रोल करता है सियाचिन ग्लेशियर पे, है ना। सियाचिन में हमारे जवान लड़ रहे हैं, सुना होगा ना, वही वाला, ठीक है। तो ये वाली हालत है पूरी की पूरी इंडिया की, समझ में आया नहीं है बोलो। लेकिन पूरा के पूरा कश्मीर अपन है, अपना है, ठीक है। अपन ही किसको क्या करते हैं, क्लेम करते हैं, और इंटरनेशनल लेवल पे हम लोगों को बहुत सपोर्ट मिलता भी है। अब देखते हैं कि शारदा पीठ क्या है। तो शारदा पीठ के बारे में बता देता हूँ मैं थोड़ी थोड़ी बात तुम लोगों को। शारदा पीठ जो है एक टेम्पल है, ठीक है, जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में मिलता है। अच्छा एक, एक चीज़ देखो, ये, ये जो लाइन है ना, ये वाली लाइन जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और इंडियन कश्मीर के बीच में, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल। क्या कहते हैं हम इसी को? लाइन ऑफ कंट्रोल, एलओसी कहते हैं हम इसको, लाइन ऑफ कंट्रोल, है ना, एलओसी, ठीक है। और दूसरी तरफ ये वाली जो लाइन है जो चाइना वाले कश्मीर और इंडिया के बीच में, ये वाली लाइन चाइना वाले कश्मीर और इंडिया के बीच में, इस वाले लाइन को अपन बोलते हैं L A C, L A C line of actual control, line of actual control. तो ये भी अगर स्टैटिक gk में किसी भी पेपर में आता है तो हम लोग लिख सकते हैं कि एल ए सी क्या है। तो एल ए सी इंडिया और चाइना के बीच में, एल ओ सी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। कोई दिक्कत है क्या? इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो अब, इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो शारदा पीठ टेम्पल है वो जम्मू एंड कश्मीर से आगे चले जाओ, यहाँ पर मिलेगा तुम्हें। कहाँ पर मिलेगा? बॉर्डर के उस साइड में, बॉर्डर के उस साइड में, मतलब एल ओ सी के पास में है शारदा पीठ। और शारदा पीठ एक यूनिवर्सिटी की तरह भी काम करता था, सेंटर ऑफ लर्निंग की तरह भी काम करता था, तो उसके बारे में भी देखते हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। चलो देखो अब ज़रा सा, अब समझा देता हूँ मैं तुम्हें। ये है शारदा पीठ, ठीक है। तो ये एबेंडेंट है, कोई जाता नहीं है इसमें अब, है ना। जाहिर सी बात है कि आ, इस्लाम रिलीजन वहाँ पर ज़्यादा है तो लोग जो है मूर्ति पूजन वगैरह नहीं करते, टेम्पल्स वगैरह नहीं जाते, तो खाली पड़ा रहेगा, है ना। तो यहाँ पर कोई नहीं जाता। दूसरी तरफ देखो क्या बोल रहा है ये, Government of India will try to open corridor for Sharda Peeth temple in Pakistan occupied Kashmir. देखो क्या बोल रहा है, Amit Shah said that the government of India will initiate talks to open corridor for Sharda Peeth on the lines of Kartarpur corridor. तो जैसे सिखों के लिए करतारपुर कॉरिडोर खोला था पंजाब वाली साइड में, किसने? पाकिस्तान ने, और अलाउ किया था इंडियन सिखों को विदाउट वीज़ा विदाउट पासपोर्ट कहाँ जाने का, आ, पाकिस्तान में जाने का और ननकाना साहिब में जाकर पूजने का। उसी तरीके से अब शारदा पीठ को खोलने की बात कर रहा है, लेकिन शारदा पीठ जो है इसकी लोकेशन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, ठीक है। और कश्मीर का मुद्दा बहुत हॉट इशू है, लेकिन जो रिसेंट न्यूज़ है उस उससे पता चलता है कि पाकिस्तान वालों ने हरी झंडी दिखा रखी है और पाकिस्तान वालों ने कहा है कि ठीक है हम लोग अलाउ करेंगे इंडियंस को, इंडियन भक्तों को शारदा पीठ टेम्पल में आने की, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है कि Sharda Peeth is an abandoned Hindu temple. तो अबेंडेंट हिंदू टेम्पल है, बहुत पुराना हिंदू टेम्पल है, लेकिन अभी कोई जाता नहीं है इसमें। And an ancient centre of learning in Pakistan occupied Kashmir, और ये एंशिएंट सेंटर ऑफ लर्निंग रह चुका है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में और लाइन ऑफ कंट्रोल के पास है, ठीक है। अब हमें लाइन ऑफ कंट्रोल भी पता है, आगे ना। आगे देखो क्या बोला है, between sixth and twelfth century AD it was one of the highest centre of learning. और सिक्स सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी एडी के बीच में हाईएस्ट सेंटर ऑफ लर्निंग था, holding scholar such as Kalhana and Adi Shankara. तो कलहन, कलहन जो है ये कलहन और आदिशंकर ऐसे बड़े बड़े स्कॉलर्स यहाँ पर थे। और कलहन के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था कि कलहन बहुत इंपॉर्टेंट बंदा है। क्यों बहुत इंपॉर्टेंट बंदा है? क्योंकि कलहन ये वो बंदा है जो पूरी की पूरी हिस्ट्री लिखता है किसकी, कश्मीर की। और इसने जो किताब लिखी है उसका नाम है राज तरंगिनी, राज तरंगिनी कलहन की किताब है, कलहन की, ठीक है। ये चीज़ याद रखना क्योंकि ये पेपर में आती है कि राज तरंगिनी किताब किसकी है, तो कलहन की किताब है। आगे देखो क्या बोल रहा है, it is also associated with Panini and Hemchandra. तो पाणिनि और हेमचंद्र जिसको, इनको जाना जाता है संस्कृत ग्रामर के लिए, तो इन दोनों, इन दोनों के बारे में भी कहा जाता है कि उन, इन दोनों ने भी पढ़ाई जो है यहीं पर करी थी, यहीं पर बैठकर संस्कृत ग्रामर वगैरह बनाई है।
Completed and stored their writings on Sanskrit grammar, और इन लोगों ने अपनी राइटिंग्स वगैरह यहीं पर बैठ के बनाई थी। और क्या नाम है, पाणिनि, पाणिनि जो है इसने किताब लिखी थी जिसका नाम था अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी। और अष्टाध्यायी किताब जो है ये, ये कब लिखी गई है, अष्टाध्यायी किताब कब लिखी गई है, कब नहीं लिखी गई, किस बारे में बताती है हमें, तो ये हमें बताती है संस्कृत ग्रामर के बारे में। First ever book on Sanskrit grammar है ये, है ना, संस्कृत ग्रामर की किताब है ये, लेकिन first book on Sanskrit grammar है, ठीक है। हिंदी में देख लेते हैं फटाफट फटाफट से, देखो हिंदी में क्या बता रहा है, ठीक है। ये है शारदा पीठ, देखो जरा दिख रहा है कि शारदा पीठ, ठीक है। हमारे पास 280 बच्चे, 20 बच्चे और चाहिए अपने को, ठीक है। चलो देखो क्या बोल रहा है। अमित शाह ने कहा कि भारत सरकार करतारपुर कॉरिडोर की तर्ज पर शारदा पीठ के लिए कॉरिडोर खोलने के लिए बातचीत शुरू करेगी। शारदा पीठ एक प्रत्यक्त हिंदू मंदिर है और नियंत्रण रेखा एलओसी के साथ पीओके में आ, सीखने का एक प्राचीन केंद्र है। छठवीं और बारहवीं शताब्दी ईस्वी के बीच यह शिक्षा के उच्चतम केंद्रों में से एक था, जिसमें कलहन और आदि शंकराचार्य जैसे विद्वान थे। यह भी कहा जाता है कि पाणिनि और हेमचंद्र ने संस्कृत व्याकरण पर अपने लेखन को पूरा किया और संग्रहित किया था। कहाँ पर? शारदा पीठ में। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया है, समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। वाह दीदी सर को कितने की घूस दे रही है, किस चीज़ की घूस दे रहे हो भैया? ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया है तो जल्दी जल्दी से अंगूठे दिखाओ। अपन क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहे हैं और देख रहे हैं कि हमारे पास क्या है। ठीक है, 282 बच्चा है, 18 बच्चे आते ही 300 होते ही अपन क्या करेंगे, शायरी सुनेंगे एकदम तगड़ी वाली, तगड़ी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर है, who has been appointed as the AHF athletes ambassador for two year. ठीक है, तो एएचएफ, एएचएफ क्या है? एसोसिएशन ऑफ हॉकी फेडरेशन है, हॉकी, हॉकी के बारे में। तो एसोसिएशन ऑफ हॉकी फेडरेशन का एथलीट्स, एथलीट्स का एम्बेसडर किसको बना दिया गया है दो साल के लिए? तो फटाफट फटाफट से फटाफट फटाफट से आंसर दो और बताओ कि किस, किसको बना दिया गया है एथलीट्स का एम्बेसडर। एएचएफ एथलीट्स एम्बेसडर किसको बना दिया गया है दो साल के लिए? जल्दी बताओ। दो साल के लिए एएचएफ एथलीट एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? फटाफट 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 से आंसर आना चाहिए बिना, बिना रुके। आने दो भैया, आने दो जल्दी से। सर एक डाउट है, क्लियर कर दीजिए। जिसको भी सुनो भैया, जिसको भी जो भी डाउट है या जिसको भी कुछ भी कहना है मुझसे, तो वीडियो के नीचे वाला जो कमेंट सेक्शन है ना उसमें कमेंट कर देना, मैं वीडियो के बाद देख लूँगा और फिर तुम लोगों को रिप्लाई दे दूंगा। ठीक है, चलो इसका आंसर तो जल्दी जल्दी से।
ए आंसर आ रहा है, ए आंसर होगा, ए ए ए ए बिल्कुल सही है, सलीमा टेटे। सलीमा टेटे को क्या बना दिया गया, एम्बेसडर बना दिया गया दो साल के लिए। सलीमा टेटे जो है इंडिया की मिडफील्डर है, मिडफील्डर है और हॉकी खेलती है, ठीक है, बिल्कुल सही है आप लोगों का। स्टबन बालिका, कशिश वगैरह, शिव्या, सबका आंसर सही है। इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो, इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आ, सलीमा टेटे जो है ये हॉकी खेलती है और ये जूनियर हॉकी टीम जो थी वीमेन की उसकी कैप्टन भी रह चुकी है। और साउथ अफ्रीका में जो टूर्नामेंट हुआ था उसमें इंडिया की फोर्थ पोजीशन लाने में ये सक्षम थी, फोर्थ पोजीशन तक पहुंचे, इसके ऊपर नहीं पहुंची, लेकिन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है इंडिया की। आइए फटाफट से देखते हैं। ये है सलीमा टेटे, दिख रही है क्या, ठीक है, और इनको एम्बेसडर बना दिया गया है कितने साल के लिए, दो साल के लिए। Salima Tete as the new H F athletes ambassador, ठीक है, क्या बोल रहा है देखो, Indian women's hockey team midfielder, क्या है ये, मिडफील्डर है। Salima Tete has been appointed as the HF Athletes Ambassador from India for a term of two years from March 2023 to March 2025। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि 25 मार्च 2023 से लेकर 25 मार्च 2025 तक का टाइम पीरियड रहने वाला है इनका, ठीक है। आगे क्या बोला, Salima has led the Indian women's junior hockey team as captain and stood at the fourth place at the FIH hockey women's junior world cup 2021 in South Africa, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि साउथ अफ्रीका में 2021 में जो जूनियर वर्ल्ड कप हुआ था उसमें एज अ एज अ क्या कैप्टन इन्होंने काम किया था। और आई क्या बोल रहा है, the Asian Hockey Federation is the governing body for hockey in Asia, it now has 33 members. और ये बोल रहा है कि एशियन हॉकी फेडरेशन जो है इसमें 33 मेंबर्स है और पूरे एशिया में जहाँ कहाँ कहाँ पर मैच होने वाले तो सारी की सारी चीज़ें ये डिसाइड करता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है एशिया हॉकी फेडरेशन का, तो कुआलालंपुर, कुआलालंपुर में है, मलेशिया में, ठीक है। और इसको एस्टेब्लिश कब किया गया था, 1958 में, ठीक है। स्टार्टिंग में बहुत कम मेंबर्स थे, अब 33 मेंबर्स हो गए इसके। हेडक्वार्टर याद रखना इसका एशियन हॉकी फेडरेशन का कहाँ पर है, कुआलालंपुर मलेशिया में, ठीक है। समझ में आ गया नहीं आया, ठीक है। हिंदी में देखिए एक बार, देखो जरा, सलीमा टेटे दिख रही है क्या, सलीमा टेटे, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, भारतीय महिला हॉकी टीम की मिडफील्डर सलीमा टेटे को मार्च 2023 से मार्च 2025 तक दो साल का की अवधि के लिए भारत के एएचएफ एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। सलीमा ने कप्तान के रूप में भारतीय महिला जूनियर हॉकी टीम का नेतृत्व किया है और दक्षिण अफ्रीका में एफआईएच महिला जूनियर विश्व कप 2021 में चौथे स्थान पर रही। एशिया एशियाई हॉकी महासंघ एशिया में हॉकी के लिए शासी निकाय है। अब इसमें तैंतीस सदस्य है। मुख्यालय इसका कुआलालंपुर मलेशिया में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया है तो दिखाओ मुझे अपने अंगूठे फटाफट फटाफट से और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। 300 क्रॉस, अरे क्या बात है, क्या बात है। चलो चलो चलो, अब ध्यान सुनो जो मैं बताना जा रहा हूँ। शायरी सुनोगे तुम लोग? शायरी सुना दो। कौन सी सुनोगे? रोमांटिक सुनाओ, रोमांटिक। सर आपके लिए कन्या मिल गया है। कहाँ है कन्या? सर हंगरी का कैपिटल क्या है? बुडापेस्ट है। हरवी हंगरी का कैपिटल बुडापेस्ट है ना, जर्विश जर्विश कुल। चलो ठीक है ठीक है ठीक है।
चलो अब ध्यान सुनो जो मैं बताने जा रहा हूँ तुम लोगों को। कौन सी शायरी सुनेंगे अपन? रोमांटिक शायरी सुनेंगे ना भाई, रोमांटिक आदमी है, रोमांटिक सुनेंगे। आ, शायरी कुछ इस तरीके की है कि मेरे बस में नहीं, मेरे बस में नहीं वरना कुदरत का लिखा हुआ काटता, मेरे बस में नहीं वरना कुदरत का लिखा हुआ काटता, तेरे हिस्से में आए बुरे दिन कोई दूसरा काटता। मेरे बस में नहीं वरना कुदरत का लिखा हुआ काटता, तेरे हिस्से में आए बुरे दिन कोई दूसरा काटता। और लारियों से भी ज़्यादा बहाव था तेरी हर एक लफ्ज़ में, लारियों से भी ज़्यादा बहाव था तेरी हर एक लफ्ज़ में, मैं इशारा नहीं काट सकता तेरी बात क्या काटता। और तेरे होते हुए, और तेरे होते हुए मोमबत्ती बुझाई किसी और ने, तेरे होते हुए मोमबत्ती बुझाई किसी और ने, क्या खुशी रह गई थी जन्मदिन की, मैं केक क्या काटता। ठीक है, चलिए समझ में आ गया, समझ में आ गया है तो दिखाओ मुझे अपने अंगूठे फटाफट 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 से। और अब अपना टारगेट है 325 का, ठीक है, 325, 325, देखते 325 आती है क्या, 325 आ जाएंगे तो भाई सुनाएंगे एक और शायरी तगड़ी वाली, ठीक है, बढ़े आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर, जल्दी जल्दी से देखो क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर। आने दो, आने दो, आने दो। Thank you so much sir, आपकी शायरी सुन के ऊपर चला गया यार। चलो सर, स्विट्जरलैंड में भी एक हॉकी फेडरेशन का, हाँ वो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का, ठीक है, या ये मैंने एशियन हॉकी फेडरेशन का बताया, कंफ्यूज नहीं होना, कंफ्यूज नहीं होना। चलो देखो, एक्सरसाइज वायु प्रहार, एक्सरसाइज वायु Prahar is a joint exercise conducted between Indian air force and, तो एक्सरसाइज वायु प्रहार जो है वो इंडियन एयरफोर्स और किसके बीच में होता है, ठीक है, डोमेस्टिक एक्सरसाइज है ये, इंडिया, इंडिया आपस में करवाता है, अंदर ही करवाता है, इंडिया के अंदर ही। अभ्यास वायु प्रहार भारतीय वायुसेना और किसके बीच में आयोजित एक संयुक्त अभ्यास है, फटाफट से बताओ। Indian navy, Indian army, CRPF या सीआईएसएफ। जल्दी जल्दी से आंसर आने चाहिए बिना रुके, आने दो, आने दो। आर्मी का आंसर आ रहा है sir Indian army, Indian army. Kashish Jha का भी इंडियन आर्मी आया है, अकेला का भी आया है बी, वंशिका का भी बी आया है, ठीक है, आलोक का भी बी आया है, ज्योति गुप्ता का भी बी आया है, सोनम बी, कपलेश, कल्पेश दुबे का भी बी आ रहा है, प्रिया रानी का भी, सोनम का, नीतीश कुमार का, आ, चिचा का, गुड्डू भैया, सबका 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 आंसर आ रहा है Indian army sir, Indian army बिल्कुल सही है। इंडियन आर्मी से लोगों को इतना प्यार है ना, ठीक है, कि आंसर ना भी हो इंडियन आर्मी तो भी इंडियन आर्मी आता है, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है कि इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स दोनों मिलाकर क्या करती है, दोनों मिलाकर हर साल एक्सरसाइज वायु प्रहार करती है। अच्छा एक चीज़ सुनो, अपने पास 310 बंदे और लाइक्स जो है वो सिर्फ 150 है, तो अगर किसी ने लाइक नहीं किया तो फटाफट फटाफट से लाइक करो। आगे देखते हैं अपन जल्दी जल्दी से वायु प्रहार के बारे में। तो ये है joint army air force exercise है, आर्मी और एयरफोर्स की जॉइंट एक्सरसाइज है ये, जिसको अपन वायु प्रहार कहते हैं। देखो क्या बता रहा है इसमें, इसमें बता रहा है कि the Indian Army and the Indian Air Force recently conducted a joint exercise called X Vayu Prahar. X क्या है? ये एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज, ठीक है। तो इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने मिलकर क्या करा है, एक्स वायु प्रहार किया है। It is a multi domain air land exercise jointly conducted by the Indian Navy and the Indian Army. तो multi domain air land exercise है, मतलब हवा में भी क्या होगा, शूटिंग फायरिंग करेंगे ये प्लेन्स के थ्रू, और किसमें होगा, जमीन पे भी एक्सरसाइज होगी, होगी ये। The special forces also participated along with the army. तो स्पेशल फोर्सेज ने भी आर्मी के साथ क्या किया, पार्टिसिपेट किया, सीआरपीएफ ने, सीआईएसएफ ने, etcetera etcetera. And the air force in in the 96 hour exercise, और ये छियानवे घंटे 96 आवर्स तक एक्सरसाइज ये वाली चली है। कौन कौन था इसमें, इंडियन आर्मी थी, एयरफोर्स थी, और इंडियन आर्मी के साथ ही स्पेशल फोर्सेज भी आई थी, ठीक है। समझ में आ गया, नहीं आया? ठीक है, चलो हिंदी में देख लेते। ये देखो, ये भी बताया था मैंने तुम लोगों को, ये ग्लोब मास्टर है, ग्लोब मास्टर इंडिया का सबसे मोटा प्लेन आगे ना। देखो जल्दी से क्या बोल रही है, भारतीय सेना और भारतीय वायुसेना ने हाल ही में एक्सरसाइज वायु प्रहार नामक एक संयुक्त अभ्यास किया। यह भारतीय नौसेना और भारतीय सेना द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित एक मल्टी डोमेन एयर लैंड अभ्यास है। छियानवे घंटे तक चले इस अभ्यास में सेना और वायुसेना के साथ स्पेशल फोर्सेस ने भी हिस्सा लिया है। समझ में आया है क्या? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते क्या है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, देखो जल्दी। I want to be in Indian Army, I also want to be in Indian Army, ठीक है, मौका नहीं मिल रहा बस। चलो देखो next question, next question, which state scrapped the reservation of four percent given to Muslims. तो कौन से स्टेट ने जो मुस्लिम्स को चार परसेंट रिजर्वेशन दे रखा था स्टेट में, उसको हटा दिया है। तो जल्दी जल्दी से बताओ कि कौन से स्टेट में मुस्लिम्स को दिए गए चार परसेंट रिजर्वेशन को हटा दिया गया है। हिंदी में पढ़ लेते हैं, किस राज्य ने मुसलमानों को दिए जाने वाले चार परसेंट आरक्षण को खत्म कर दिया है। तो फटाफट फटाफट से बताओ कि आंसर क्या है इसका। ठीक है सर, आप मेरी बात नहीं सुन रहे, तनवीर आन राजपूत। नहीं नहीं सुन रहा हूँ यार, पर ये उतनी तेजी से ऊपर जा रहा है, समझ नहीं पा रहा हूँ मैं। ठीक है, चलो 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 चलो, जिसको भी जो कुछ भी कहना है मुझसे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, ठीक है, भाई आपको रिप्लाई दे देगा। जल्दी जल्दी से बताओ, गुजरात, कर्नाटका, तमिलनाडु या महाराष्ट्र, क्या आंसर रहने वाला है इसका? ज्योति गुप्ता, साइलेंट क्यूट आर्चू, अकेला, रोज, कशिश, अरिजा खातून, वंशिका शर्मा, सबका आंसर आ रहा है कि सर बी आंसर है। और इस साइड भी सब लोग एकदम तेज़ी से, खुशी, मौर्या, सोनम, गुड्डू भैया, दामिनी, सब लोग सब लोग सब लोग आंसर दे रहे हैं कि सर बी कर्नाटका आंसर है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। कर्नाटका ने क्या करा है, कर्नाटका ने मुस्लिम्स को दिया गया जो चार परसेंट का रिजर्वेशन था उसको ख़त्म कर दिया गया और दो डोमिनेंट कम्युनिटीज़ को इसके क्या दे दिए, आरक्षण दे दिया। एक उसमें से लिंगायत से और दूसरा उनमें से कौन है, आइए देखते हैं फटाफट फटाफट से। देखो क्या बोल रहा है, है ना। तो ये कौन है? बसवराज बोम्मई, जो कि चीफ मिनिस्टर है कहाँ के? कर्नाटका के। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर तो ये है, कर्नाटका के गवर्नर कौन है? कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे कौन है, है ना। देखो क्या बोल रहे हैं, Karnataka government scraps 4% reservation of Muslims. The Karnataka government decided to decided to scrap 4% reservation given to Muslims. As per 2011 census, Muslims constitute about 13% of the state population. तो कहा के कर्नाटका स्टेट का 13% पॉपुलेशन जो है, मतलब एक अच्छा खासा पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम्स कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, और 4% रिजर्वेशन दे दिया गया था इनको, जो कि अब हटा दिया गया है। और क्या बोल रहे हैं, the 4% reservation will be now shared by the two dominant communities of the state. एक है वोक्कालिगाज, वोक्कालिगाज और दूसरे कौन है? लिंगायत। तो वोक्कालिगाज और लिंगायत दोनों को ये आ, क्या दिया जा रहा है, रिजर्वेशन दे दिया जा रहा है जो पहले मुस्लिम्स के पास था। और लिंगायत्स के बारे में आप लोगों को बताया था मैंने कि लिंगायत्स को वैरशैवास, वैरशैवास भी बोला जाता है, लिंगायत्स या वैरा शैवास बोला जाता है, ठीक है। एक और चीज़ याद रखना, लिंगायत्स का मतलब होता है वियरर्स ऑफ लिंगा, जो लोग लिंग पहनते, वियरर्स ऑफ लिंगा बोला जाता है इनको। और जो वैरशैवास है, वैरशैवास, इनको हीरोज ऑफ शिवा बोला जाता है, H E R O E S, heroes of Shiva. इसका मतलब क्या, शिव की पूजा करते हैं ये लोग, लेकिन शिव की पूजा करते हैं किसके रूप में? शिव की पूजा करते हैं शिवलिंग के रूप में, ठीक है। और ये लोग क्या करते हैं, अपने लेफ्ट शोल्डर पे यहाँ पर या यहाँ पर एक सिल्वर केस में शिवलिंग को क्या करते हैं, पहनते हैं ऐसे रोप से, ठीक है, ऐसे रोप लगाते और रोप से क्या करते हैं, सिल्वर केस में लेफ्ट शोल्डर के ऊपर पहनते हैं। इस कल्ट की या इस सेक्ट की शुरुआत किसने करी थी? तो इस कल्ट की या सेक्ट की शुरुआत करी थी एक बंदे ने जिसका नाम था क्या, बसावन, बसावन, ठीक है। तो बसावन एक ब्राह्मण था जो ब्राह्मणों के तरीकों पर चलना नहीं चाहता था, ठीक है। ये बोल रहा था कि भैया हिंदू धर्म बहुत अलग धर्म है, ठीक है, और उसके बारे में अलग से लिंगायत नाम का एक कल्ट स्टार्ट करेगा बसावन। बसावन इलेवेंथ सेंचुरी के बंदा है, ठीक है, ये स्टार्ट करेगा और बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। ये ये लोग जो लिंगायत होते हैं धर्मशास्त्रों को, धर्मसूत्रास को मानते नहीं है, ठीक है। ये लोग चाइल्ड मैरिज के खिलाफ में, सती के खिलाफ में है, ठीक है। आ, मरने के बाद लोगों को जलाते नहीं है, दफनाते हैं। और इन लोगों का कहना है क्या, इन लोगों का कहना है कि पुनर्जन्म जैसी कोई चीज़ नहीं होती है, मतलब अगले जन्म में हम लोग पैदा होंगे ऐसे कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक है। चलो, ख्वार थावरचंद गहलोत गवर्नर ऑफ कर्नाटका, स्नेहा स्नेहा कह रही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। समझ में आ गया। हिंदी में देखिए एक बार, हिंदी में देखते हैं जल्दी जल्दी से क्या कह रहा है ये। मुसलमानों का चार परसेंट आरक्षण खत्म, कर्नाटक सरकार मुसलमानों को दिए गए चार परसेंट आरक्षण को खत्म करने का फैसला किया है। 2011 की जनगणना के अनुसार मुस्लिम राज्य की आबादी का लगभग तेरह परसेंट है मुस्लिम्स। चार परसेंट आरक्षण अब राज्य के दो प्रमुख समुदायों वोक्कालिगा और लिंगायत द्वारा साझा किया जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने क्या अंगूठे, ठीक है। बढ़े आगे, चलो आगे चलते हैं। सर रामसर साइट्स याद नहीं होते, कैसे याद करूँ, टिप्स प्लीज, ठीक है। हाँ, तुम्हें लगता है तुम्हारे पेपर में रामसर साइट्स आएगी, है ना, आएगी भी तो रिसेंट वाली आएगी कि अभी कौन सी बनी है, तो पूरे याद करने की जरूरत ही नहीं है। Current affairs का मतलब होता है करंट, अभी का, ठीक है, ज़्यादा पुराने याद करने की जरूरत नहीं है। देखो इधर क्या बोल रहा है, next question, who among the following launched a DG claim under the ambit of PM Fasal Bima Yojana. तो पीएम फसल बीमा योजना के अंडर में एक डीजी क्लेम बना है, तो ये डीजी क्लेम जो है वो किसने इनॉग्रेट करा या किसने लॉन्च किया ये बताना है। निम्नलिखित में से किसने पीएम फसल बीमा योजना के तहत डीजी क्लेम लॉन्च किया है? ऑप्शन है हमारे पास क्या, द्रौपदी मुर्मू, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र तोमर या मनसुख मांडविया। फटाफट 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 से आंसर दो, ठीक है। गुड्डू भैया का आंसर आ चुका है, योगिता झोड़े का भी आंसर आ चुका है और सारे के सारे आंसर दे रहे हैं क्या, क्या नरेंद्र तोमर, नरेंद्र तोमर, नरेंद्र तोमर आंसर है। तो जिस जिसने आंसर दिया नरेंद्र तोमर, हंड्रेड परसेंट आप लोगों का आंसर सही है, नरेंद्र तोमर ही इसका आंसर है। और नरेंद्र तोमर जो है इन्होंने क्या किया है, इन्होंने स्टार्ट किया डीजी क्लेम, डीजी क्लेम, ठीक है। क्या है डीजी क्लेम? डीजी क्लेम क्या है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, तो इसके अंडर में बहुत सारे किसानों को क्या दे रखा है, इंश्योरेंस वगैरह दे रखा है। और क्या बोल रखा है इंश्योरेंस वाले, इसमें क्या बोल रखा है, डीजी क्लेम का एक पोर्टल बना रखा है और जिस भी फार्मर को इंश्योरेंस के पैसे चाहिए होंगे वो क्या करेगा, क्लेम करेगा इससे, ठीक है। और जिसकी भी फसल वगैरह ख़राब हुई होगी या बिकिनी होगी वगैरह वगैरह, वो इंश्योरेंस क्लेम करेगा और ये वाला इंश्योरेंस डीजी क्लेम के थ्रू डायरेक्ट डायरेक्ट उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। देखो जल्दी से क्या बोल रहा है ये, देखो जल्दी से क्या बोल रहा है ये है कौन, नरेंद्र तोमर जी, श्री नरेंद्र सिंह तोमर, है ना। Good morning M I social justice. देखो क्या हो रहा है, agriculture minister Narendra Singh Tomar launches DG claim. Agriculture minister Narendra Tomar launch DG claim under PM Fasal Bima Yojana to claim for claim disbursal through national crop insurance portal. और नेशनल क्रॉप इंश्योरेंस क्या है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना यही है, ठीक है। अब देखो क्या बोला, इसके अंडर में स्टार्ट किया गया है क्या, DG claim. With the DG claim module insurance claims of over 1260 crore have been disbursed to insured farmers of six states. और ये बोला कि छः छः स्टेट के फार्मर्स को तो पैसा भिजवा भी दिया, ठीक है। और कितना भिजवाया, कितना भिजवाया, एक हज़ार दो सौ साठ करोड़ रुपए जो भिजवा, जो पैसा है वो भिजवा भी दिया और सिक्स स्टेट्स के फार्मर्स को भिजवाया। कौन से कौन से सिक्स स्टेट्स थे, यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़ और राजस्थान वालों को, राजस्थान वालों को, ठीक है। तो छह स्टेट्स के फार्मर्स को पैसा भिजवा भी दिया गया है। तो पीएम फसल बीमा योजना वाज लॉन्च इन 2016। तो ये वाली जो पीएम फसल बीमा योजना है दो हज़ार सोलह में लॉन्च करी गई थी और लॉन्च करी थी किसने, एक ही बंदा है, कौन, नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी ने ये वाली योजना लॉन्च करी थी as an insurance service for farmers for their yield. और फार्मर्स को उनके फसलों के लिए अगर फसलें वगैरह ख़राब हो जाती है तो उसको उसको इंश्योर इंश्योरेंस देने के लिए ये वाला सिस्टम स्टार्ट किया गया था। हिंदी में देख लेते हैं एक बार फटाफट फटाफट से। हिंदी में देखो क्या बोल रही है।
ये बता रहा है कि कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल के माध्यम से दावा वितरण के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत एक डिजी क्लेम लॉन्च किया। डिजी क्लेम मॉड्यूल के साथ छह राज्यों के बीमाकृत किसानों को 1260 करोड़ से अधिक के बीमा दावों का वितरण किया गया है। ये छह राज्य हैं यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 में पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा किसानों की उपज के लिए बीमा सेवा के रूप में शुरू की गई थी। ठीक है, समझ में आ गया ये वाला। AD broking good morning, good morning. ठीक है, समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। मयूर करे साहब गुड मॉर्निंग आपको बहुत बहुत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, एक छोटी सी न्यूज़ है। ठीक है, जल्दी से देखते हैं क्या है। सर पता नहीं आप पढ़ाते हो तो याद रह जाता है, और चलो कोई बात नहीं। देखो इधर देखो देखो देखो, veteran journalist and Padmashri awardee Abhay Chhajlani passed away. तो अभय छजलानी जी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट बंदे थे और प्रेस पद्मश्री अवार्ड वगैरह मिला हुआ है इनको। और प्रेस, प्रेस क्या होता है, आ, मीडिया में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो इनकी डेथ हो गई थी, इनके बारे में देख लेते हैं फटाफट फटाफट से। और याद रखना 325 का टारगेट है शायरी का अपना, 325 का, 310 12 तक अपन पहुंच गए थे, फिर नीचे गिर गए अपन, 286 के आसपास चल रहे हैं अभी, है ना। 325 जने चाहिए, तो जिसने शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर कर लो भैया। तो क्या बोला, veteran journalist and former editor, former editor in chief of popular Hindi daily Nai Duniya Abhay Chhajlani passed away at 88 due to health issues. तो एक वेटरन जर्नलिस्ट थे, मतलब वेटरन मतलब एक्सपीरियंस जर्नलिस्ट थे, और former editor in chief of popular Hindi daily, और फॉर्मर एडिटर इन चीफ थे किसके, एक हिंदी अखबार के, और इस हिंदी अखबार का नाम क्या है, नई दुनिया। नई दुनिया, अगर तुम लोगों ने पॉलिटिकल साइंस के ट्वेल्थ की क्लास की किताब पढ़ी है तो उसमें भी नई दुनिया अखबार का नाम आता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है, हिंदी न्यूज़पेपर, हिंदी डेली है ये नई दुनिया, तो इसके चीफ एडिटर थे ये। ठीक है, उनकी डेथ हो गई है 88 ईयर्स की एज में। He was awarded the Padmashri in 2009, तो 2009 में इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है for his outstanding contribution in journalism, journalism में बहुत बढ़िया काम करने के लिए। He also served as the president of the Indian language newspaper association. तो I L N A, Indian language newspaper association जो है, इसमें क्या है, इसके प्रेसिडेंट रह चुके हैं और इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं ये। ठीक है, चलो आगे देखो क्या बोल रहा है हिंदी में। हिंदी में देखो एक बार, वयोवृद्ध पत्रकार और लोकप्रिय हिंदी दैनिक नई दुनिया के पूर्व प्रधान संपादक अभय छजलानी का स्वास्थ्य समस्याओं के कारण 88 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। पत्रकारिता में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्हें 2009 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। उन्होंने Indian language newspaper association I L N A और इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी I N S के अध्यक्ष के रूप में भी काम किया है। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। सोनम कुमारी जय हिंद आपको बहुत बहुत। Non please good morning, good morning, good morning. ठीक है, समझ में आ रहा नहीं आ रहा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है अब हमारे सामने। Which state has became the first state to pass the right to health bill? तो राइट टू हेल्थ बिल जो है कौन से स्टेट ने पास करा है? फटाफट फटाफट से आंसर दो और बताओ कि कौन से स्टेट ने स्टार्ट किया है, जल्दी से फटाफट से। डेथ हुआ है अभी मार्च में, ट्वेंटी सेवेंथ मार्च के आसपास, ठीक है। इसका आंसर दो, which state has became the first state to pass the right to health bill? कौन सा राज्य स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य बना है? फटाफट फटाफट से आंसर दो और आंसर बताओ कि क्या रहने वाला है। आने दो भैया, आने दो। राजस्थान होगा sir ji, Rajasthan, Rajasthan, right to health, right to health, बिल्कुल सही है, ठीक है, ठीक है। तो क्या आंसर आएगा इसका? हंड्रेड परसेंट आएगा इसका आंसर राजस्थान। आप ध्यान सुनो, राजस्थान ने ये जो right to health bill pass करवाया, राइट टू हेल्थ मतलब अब क्या हो गया, लॉ बन गया है। और लॉ बनने का मतलब क्या, सबको हेल्थ फैसिलिटीज़ फ्री मिलेगी, पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ फ्री मिलेगी और कुछ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में भी फ्री मिलेगी जिसके बारे में सरकार बताएगी। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो डॉक्टर्स है, जो नर्सेज है और जो कंपाउंडर्स वगैरह है, वार्ड बॉयज़ वगैरह है, खास करके डॉक्टर्स, इन ये सब लोग सड़क पे उतर आए हैं और ये लोग बोल रहे हैं कि भैया हमारा क्या होगा अगर सबको फ्री में सर्विसेज देंगे तो। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो बहुत ज़्यादा परेशान है डॉक्टर्स और उन लोगों ने कहा है कि ये जो राइट टू हेल्थ का बिल है इसको क्या करो, स्क्रैप कर दो, ख़त्म कर दो इसको, ठीक है। आओ जल्दी देखते हैं आंसर क्या है इसका। ये है कौन? अशोक गहलोत जी। वैसे इनिशिएटिव बहुत अच्छा ही है, है ना, राइट टू हेल्थ का, कि पब्लिक को हेल्थ फैसिलिटीज़ फ्री में दे देना, तो इनिशिएटिव, इनिशिएटिव अच्छा है। लेकिन कोई चीज़ अगर किसी के लिए बहुत अच्छी है तो किसी के लिए बुरी भी तो होगी, है ना, वैसी वाली चीज़। देखो क्या बोल रहा है, Rajasthan became the first state to pass the right to health bill. क्या बोल रहा है देखो, Rajasthan became the first state to pass the right to health bill in the legislative assembly. तो ये पिछले साल से बात चल रही थी इनकी, लेकिन इस साल इन लोगों ने क्या कर दिया, राइट टू हेल्थ बिल को पास करवा दिया है। Under this the residents of the state will be able to avail themselves for of free out patient department services and IPD services in all public health facilities and in selected private hospital. तो सारे के सारे पब्लिक मतलब गवर्नमेंट जितने भी हेल्थ फैसिलिटीज़ है, हॉस्पिटल्स वगैरह है, क्लिनिक्स वगैरह है, है ना, मोहल्ला क्लिनिक्स वगैरह है, उन सब में तो फ्री इलाज तो होगा ही होगा। उसके साथ साथ कुछ सिलेक्टेड प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी फ्री इलाज होगा। गवर्नर कौन है राजस्थान का? तो कलराज मिश्रा है, कलराज मिश्रा। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया, ठीक है। हिंदी में देखें एक बार, हिंदी में देख लेते जल्दी जल्दी से। ये अशोक गहलोत जी है, इन्होंने राइट टू हेल्थ पास करवाया। राजस्थान विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला पहला राज्य बना। इसके तहत राज्य के निवासी सभी सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं और चयनित निजी अस्पतालों में मुफ्त ओपीडी सेवाओं और आईपीडी सेवाओं का लाभ उठा सकेंगे। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्रा है, ठीक है। बढ़े आगे, आगे बढ़े। चलो समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, where is the world theatre day celebrated each year? तो वर्ल्ड थिएटर डे हर साल कब मनाया जाता है? जल्दी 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 से आंसर दो और बताओ कि कब मनाया जाता है। आने दो, आने दो, आने दो जल्दी से।
World theatre day, Pragya Pathak good morning sir, good morning Pragya Pathak, कैसे हो तुम? हाँ, गवर्नर ऑफ राजस्थान कलराज मिश्रा सही है, कशिश झा का, अरुण पाल का भी सही है, ठीक है। इसका आंसर दो, चलो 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 चलो, इसका आंसर दो। When is the world theatre day celebrated? प्रत्येक वर्ष विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? 26 मार्च, 27 मार्च, 28 मार्च, 29 मार्च। जल्दी जल्दी से आंसर दो और बताओ कि क्या आंसर है। मेघा लधानी का आंसर आ रहा है ट्वेंटी सेवन्थ मार्च। जागृत राजपूत, सबका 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 ट्वेंटी सेवन्थ मार्च आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है, ट्वेंटी सेवन्थ मार्च। कशिश झा, प्रिया रानी, अकेला, सबका, आरचू, आरिजा खातून और आलोक, सबका आंसर जो है वो ट्वेंटी सेवन्थ मार्च आया, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही है। डीपी अक्षय, सिदरा खान, सबका 27 आया। गरिमा पांडे, मनीषा, सूरज, ओके ओके ओके, बढ़िया, <coughs> ठीक है। नंदिता, किसी ने सी आंसर दिया, गलत है, उसको ठीक कर लेना। ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड थिएटर डे। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ये बताने के लिए कि थिएटर का कितना इंपॉर्टेंट रोल है, क्या करने के लिए, आ, हम सबको एंटरटेनमेंट दिलवाने में, ठीक है, हम सबको एंटरटेनमेंट दिलवाने में थिएटर का कितना इंपॉर्टेंट रोल है। और थिएटर है इस वजह से दुनिया में क्या है, आ, लोग शोज़ वगैरह देख रहे हैं, एक्टर्स पन एक्टर्स नए नए आ रहे हैं, ठीक है, जो अच्छी अच्छी एक्टिंग करके और अलग अलग चीज़ें करके, कॉमेडी करके, है ना, लोग क्या कर रहे हैं, हंसा रहे हैं। तो थिएटर का रोल कितना इंपॉर्टेंट है, इस वजह से 1961 में ये स्टार्ट किया गया था, जिसको कहते हैं हम लोग वर्ल्ड थिएटर डे। आइए जल्दी से देखते हैं इसके बारे में क्या बोल रहा है ये। <coughs> तो ये बोल रहा है कि the international theatre community and ITI centre celebrate world theatre day on March 27th every year to raise awareness about their importance in entertainment and the changes they bring to the society. ठीक है, तो एंटरटेनमेंट जो करते हैं ये लोग वर्ल्ड थिएटर डे पे, उसके बारे में बताया, मतलब थिएटर की वजह से जो एंटरटेनमेंट हमारे लाइफ में आता है और हमारे सोसाइटी को ये चीज़ ये कैसे चेंज करता है उसके बारे में, उसके लिए क्या किया जाता है, वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है। थीम क्या है इसकी? Theatre and a culture of peace. तो इस बार 2023 की थीम है ये, theatre and culture of peace, important. The International Theatre Institute founded World Theatre Day in 1961 और इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट आईटीआई को बोल रहा है ये, ठीक है। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट ने जो वर्ल्ड थिएटर डे है इसको फाउंड कब किया था? 1961 में, ठीक है। तो मार्च 27 वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है। हिंदी में देख लेते हैं फटाफट फटाफट से वर्ल्ड थिएटर डे के बारे में। देखो क्या बोल रहा है, अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच समुदाय और आईटीआई केंद्र हर साल 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाते हैं ताकि मनोरंजन में उनके महत्व और उनके द्वारा समाज में लाए जाने वाले परिवर्तनों के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके। थीम 2023 की है कि रंगमंच और शांति की संस्कृति, ठीक है। और आगे क्या हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान ने 1961 में विश्व रंगमंच दिवस की स्थापना की थी, ठीक है।
देखो इधर March twenty seven world theatre day, ठीक है, हंसता हुआ चेहरा भी दिखा है और रोता हुआ चेहरा भी दिखा है, ठीक है। बढ़े आगे, आगे देखते, आगे देखते। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, पिछला समझ में आया तो एक बार मुझे अपना अंगूठा दिखाओ जल्दी जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, the government of India has recently appointed the chief justices in three states. तीन स्टेट्स के चीफ जस्टिसेस जो है उसको अपॉइंट किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। Which of the following was not appointed by the government, ठीक है, इनमें से कौन सा स्टेट है जिसका chief justice government of India ने अपॉइंट नहीं किया है, ये बताना है आप लोगों को, ठीक है। भारत सरकार ने हाल ही में तीन राज्यों में मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की है, निम्नलिखित में से किसे सरकार द्वारा नियुक्त नहीं किया गया है? फटाफट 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 से आंसर दो और बताओ। ऑप्शन है हमारे पास Allahabad high court, Patna high court, Chhattisgarh high court या ओडिशा हाई कोर्ट। फटाफट फटाफट से। Hello sir, I love you, non please, I love you too. चलो आंसर दो इसका। जागृत राजपूत इलाहाबाद, इलाहाबाद, इलाहाबाद का आंसर दे रहा है। अरे जिस जिसने आंसर, जिस जिसने आंसर दिया है सर ए इलाहाबाद, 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 उन सब का आंसर एकदम हंड्रेड परसेंट है क्या रंग, बिल्कुल आंसर नहीं है इसका, ठीक है। और बाकी लोगों को कुमारी नंदनी आंसर दे रही है सर सी छत्तीसगढ़। अच्छा फरत नूरी ए, एक तो काट दिया मैंने, है ना। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ आंसर क्या है। <coughs> कुमारी नंदिनी सी आंसर दे रही है, इलाहाबाद, ठीक है। और एनडीए वालों ने सबने आंसर सही दिया है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जल्दी जल्दी से आंसर बताओ कि क्या आंसर रहने वाला है। आने दो, आने दो, आने दो। दुखी आत्मा सी है और दुखी आत्मा का सी आ रहा है, अक्षय का सी आ रहा है, बहुत सारे लोग जो है सी आंसर दे रहे हैं, सी आंसर। बबीता अग्रवाल का अभी भी ए आंसर आ रहा है, सी। नमन भारद्वाज का भी सी आ रहा है। तो जिस जिसने आंसर सी दिया है, बार बार बोलने के बावजूद कि सी तो, सी तो, कमेंट में लिखो क्या सी तो कटता ही है बाबू, लेकिन नहीं मानोगे आप लोग, ठीक है। अच्छा बाकी लोग आंसर दीजिए जल्दी जल्दी से। बी आंसर आ रहा है मोहम्मद आजम का, और मोहम्मद आजम और भाई कौन है, शिवम और एविकर चौधरी, तुम सबका आंसर गलत है। आंसर इसका सिर्फ और सिर्फ है ओडिशा, ठीक है। तो तीन नए चीफ जस्टिस बने हैं, तीन नए चीफ जस्टिस को बनाया, बनाया गया है, और ये तीन नए chief justice of high court जो है वो Allahabad high court, Patna high court और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट वालों को बनाया है, और ओडिशा हाई कोर्ट वालों को नहीं बनाया। और ये क्या नाम है, एनडीए वालों का सबका आंसर जो है हंड्रेड परसेंट राइट है कि आंसर इसका क्या है, ओडिशा, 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 ठीक है। आओ जल्दी से देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास। देखो क्या बोला, government appoint chief justices of Allahabad, Chhattisgarh and Patna high court. तो Allahabad high court, Chhattisgarh high court.
हाई कोर्ट बोल रहा हूँ, हाई कोर्ट और पटना हाई कोर्ट तीनों के क्या बना दिए गए, तीनों के जजेस को अपॉइंट किया गया। The government of India has clear the appointment of the chief justices of Allahabad, Chhattisgarh and Patna. Justice Pritinker Diwaker has been appointed as the chief justice of Allahabad high court. तो इलाहाबाद हाई कोर्ट जो यूपी में है, ठीक है, यूपी का मेन हाई कोर्ट जो है वो इलाहाबाद में, और उसके चीफ जस्टिस जो है वो किसको बना दिया गया, प्रीतिनकर दिवाकर को बना दिया गया, ठीक है। दूसरी चीज जस्टिस रमेश सिन्हा, ठीक है, अब ये जो जस्टिस रमेश सिन्हा है ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, इनको वहां से ट्रांसफर कर दिया गया और इनको बना दिया गया है छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का, ठीक है। तो प्रीतिनकर दिवाकर बने कहाँ के, इलाहाबाद हाई कोर्ट के, और जस्टिस रमेश सिन्हा जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के थे अब बन चुके हैं छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। तीसरी चीज जस्टिस के विनोद चंद्रन जो कर इनको बना दिया गया है केरला हाई कोर्ट का, ठीक है। केरला हाई कोर्ट के ये क्या थे, चीफ जस्टिस थे, इनको बना दिया गया है पटना हाई कोर्ट का क्या, चीफ जस्टिस, ठीक है। तो तीन कौन से कौन से, जस्टिस प्रीतिनकर दिवाकर जिनको इलाहाबाद हाई कोर्ट का बना दिया गया, जस्टिस रमेश सिन्हा इनको बना दिया गया छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का, और जस्टिस के विनोद चंद्रन इनको बना दिया गया पटना हाई कोर्ट का क्या, चीफ जस्टिस। देखो ये तीनों के तीनों है, है ना, तीनों के तीनों। अच्छा, इन वकीलों को देखा गया, वकील हमेशा ऐसे ही रहेंगे, है ना, व्हाइट शर्ट, ठीक है, टाई कईयों की होती है कईयों की नहीं होती, मोस्टली नहीं होती है टाई, ऊपर से कोट और सबकी मूछें, ठीक है, दाढ़ी वगैरह नहीं रखते ये लोग मोस्टली, ऐसे ही होता है ना, देखो ज़रा, ठीक है। चलो हिंदी में देखिए एक बार, हिंदी में देख लेते, हिंदी में देखो क्या बता रहा है जल्दी जल्दी से। भारत सरकार ने इलाहाबाद, छत्तीसगढ़ और पटना में नए मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। न्यायमूर्ति प्रीतिनकर दिवाकर को इलाहाबाद उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति रमेश सिन्हा को छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। केरल उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन को पटना उच्च न्यायालय का मुख्यालय मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। समझ में आ गया? समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर यस सर आ गया समझ में। ये वाला क्वेश्चन पेपर में आता है तो धुर्राटे काट देंगे सर, धुर्राटे, जल्दी जल्दी से फटाफट फटाफट से, ठीक है। क्या ये सर इंपॉर्टेंट है सर? नहीं, मैं पागल करवा रहा हूँ ये, ठीक है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। अरे इंपॉर्टेंट है तभी करा रहा हूँ, क्या यार क्वेश्चन पूछते हो। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर जल्दी जल्दी देखो कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। हम भी सीजीआई बनेंगे तो ऐसे ऐसे मूछे रखेंगे। हाँ कशिश तू जरूर रखना मुझे। Who has been recently elected as the new president of NDB? तो जब हमारी gk की क्लासेस चल रही थी मैंने आप लोगों को एनडीबी के बारे में बताया था कि ये न्यू डेवलपमेंट बैंक है, है क्या, न्यू डेवलपमेंट बैंक। और न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है इसका क्या बताना है हम लोगों को, मुझे बताओ कि एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया नया क्या?
प्रेसिडेंट किसको बना दिया गया है? हाल ही में एनडीबी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो फटाफट फटाफट से आंसर दो कि किसे चुना गया है। मार्कस ट्रोइजो, साइरिल रामाफोसा, केवी कामठ या दिल्मा रोसेफ। तो फटाफट फटाफट से आंसर दो और बताओ कि इसका क्या आंसर रहने वाला है। प्रिंस यादव आंसर दे रहा है सी, और सी आंसर इसका बिल्कुल नहीं है, प्रिंस यादव काट दिया मैंने इसका, ठीक है। और हिंदी वालों का सब, सॉरी एनडीए वालों का सबका बिल्कुल आंसर सही है। चलो जल्दी से जल्दी से आंसर दो। सी आंसर जिस इसका आंसर आ रहा था, A V K R Chaudhary sir आप बहुत बेस्ट टीचर है, थैंक यू सो मच यार। Non please I love you sir. अरे इतना प्यार मत दिखाओ, ठीक है। चलो चलो चलो, डी होगा, डी होगा, डी होगा, बिल्कुल आंसर क्या है? दिल्मा, दिल्मा वैन रौसेफ, ठीक है। और दिल्मा वैन रौसेफ हल्की फुल्की बंदी नहीं है, लड़की है ये, लड़की ये मतलब आंटी है। और ये जो दिल्मा रोसेफ है ये ब्राजील की प्रेसिडेंट थी, former president of Brazil, former president थी ये किसकी? फॉर्मर प्रेसिडेंट थी ये ब्राजील की, ब्राजील की, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज सुनो इसके बारे में, इसने रिप्लेस किसको किया? तो इसने रिप्लेस किया है मार्कस ट्रॉइजो को। किसको रिप्लेस किया है? मार्कस ट्रॉइजो को, ठीक है। और ये जो केवी कामट जिनका मैंने नाम काट दिया है, केवी कामट एनडीबी के या न्यू डेवलपमेंट बैंक के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, है ना। ये क्या थे? न्यू डेवलपमेंट बैंक के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। और न्यू डेवलपमेंट बैंक स्टार्ट किसने करी है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक या एनडीबी, एनडीबी स्टार्ट करी है किसने? ब्रिक्स ने, ब्रिक्स ने, ठीक है, डेवलपमेंट के लिए। ब्रिक्स पहले ब्रिक था, बताया था मैंने आप लोगों को कि 2006 में ब्रिक बना था और बाद में 2009 में ये बन जाएगा ब्रिक्स। क्या बन जाएगा? ब्रिक्स बन जाएगा। इसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। आगे ना, बोलो बोलो जल्दी से। एनडीए वाले सर हमेशा सही ही आंसर देते हैं क्या? हाँ नंबर भारद्वाज बिल्कुल सही आंसर देते हैं, क्योंकि रोज पढ़ते हैं ना मुझसे वो, ठीक है। चलो चलो चलो, ठीक है, समझ में आ गया। देखते ध्यान से देखो, ये है, है ना, फॉर्मर ब्राजीलियन प्रेसिडेंट है दिल्मा रोसेफ, दिल्मा रोसेफ। तो दिल्मा रोसेफ जो है ये इलेक्ट हो चुकी है as the new president of NDB. देखो क्या हो रहा है, the board of the new development bank NDB has appointed former Brazilian president Dilma Vana Rousseff as the new president of NDB. तो न्यू डेवलपमेंट बैंक की जो न्यू प्रेसिडेंट बनी है वो दिल्मा वाना रोसेफ बनी है, जो कि पहले ब्राजील की प्रेसिडेंट थी 2011 से 2016 तक। किसको रिप्लेस किया? तो मार्कस ट्रोइजो को रिप्लेस किया। She served as the president of Brazil from 2011 to 2016। तो 2011 से लेकर 2016 तक ये ब्राजील की प्रेसिडेंट भी रह चुकी है। She was elected as the president of Brazil for two consecutive terms, और दो बार लगातार ये ब्राजील की प्रेसिडेंट बनी थी। एनडीबी ब्राजील की कैपिटल क्या है ये मुझे आप लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ब्राजील की कैपिटल। और ब्राजील का अब, अब वो कौन है, क्या, क्या नाम है, प्रेसिडेंट कौन है, ये भी आप लोग बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में। सर आप बहुत स्मार्ट है, रिश्ता करवा दो।
चलो देखो आगे देखो क्या बोल रहा है। आ, ये क्या बोल रहा है? NDB is a multilateral financial institution set up by the five BRICS countries. तो पांच ब्रिक्स कंट्रीज ने मिलकर क्या कर दिया, एनडीबी को आ, बनाया था, ठीक है। चलो हिंदी में देख लेते हैं एक बार, ठीक है। आंटी जी देख लिया आप लोगों ने, तो इधर देख लो एक बार। ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति दिल्मा रोसेफ को एनडीबी का नया अध्यक्ष चुना गया। न्यू डेवलपमेंट बैंक के बोर्ड ने ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति दिल्मा वैना रोसेफ को एनडीबी की नया एनडीबी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उन्होंने मार्कस ट्रॉयजो का स्थान लिया। उन्होंने 2011 से 2016 तक ब्राजील के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। वे लगातार दो बार ब्राजील की राष्ट्रपति चुनी गई है। एनडीबी पांच ब्रिक्स देशों द्वारा स्थापित एक बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान है। समझ में आया है तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो बड़ा बड़े आगे आगे बढ़ते आगे बढ़ते और देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, देखो जरा। हाँ, ब्राजील की ब्रासीलिया वंशिका शर्मा बिल्कुल सही है तुम्हारे, है ना। शिवम सिंह हेलो, नमस्ते सर, हेलो हेलो, कैसे हो तुम शिवम सिंह, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। ये बोल रहा है who among the following won the Swiss Open Super 300 badminton doubles title 2023। तो किसने Swiss Open Super 300 badminton doubles championship जीता है, जल्दी से बताओ आंसर। तो निम्नलिखित में से डबल्स बताना है, डबल्स का टाइटल किसने जीता। निम्नलिखित में से किसने स्विस ओपन सुपर 300 बैडमिंटन युगल खिताब 2023 जीता है? रेनजियांग यू टैनकियांग, कोकी वतनबे, पॉनपावी चोचुआंग या सत्विक चिराग। तो किसने जीता है, फटाफट फटाफट से आंसर दो। दुखी आत्मा ए आंसर दे रहा है, नमन भारद्वाज ए, सबका आंसर आ रहा है सर ए आंसर है, ए आंसर, ए आंसर है। और जिस जिसने आंसर दिया है ए ए ए ए ए कटा, तो ए तो आंसर बिल्कुल नहीं है इसका, ठीक है। Anshi Tiwari hello hello hello, कैसे हो तुम? चलो अब आंसर तो फटाफट फटाफट से। स्टबन बालिका का आंसर बिल्कुल सही है, देवेंद्र तिवारी का बिल्कुल सही है, अरुण पाल का बिल्कुल सही है, कशिश झा का बिल्कुल सही है, सत्यम का सही है, अखिला का सही है, ठीक है। ए तो कट चुका है, बाकी लोग आंसर दो अब। बी सी डी में से क्या आंसर रहने वाला है? डी आंसर आने स्टार्ट हो गए अब। प्रिंस यादव अभी भी ए आंसर दे रहा है, ठीक है। अंशिमा गुप्ता ए आंसर दे रही है अभी। चाइना वाले है आंसर ये सब नहीं, सारे चाइना वाले नहीं है, कुछ थाईलैंड वाले भी है और कुछ जापान वाले भी है। सुनीता वर्मा के लिए सर सात्विक चिराग, सात्विक चिराग, सात्विक चिराग। तो जिस जिसने आंसर डी दिया है, डी आंसर देने वाले सारे के सारे बच्चे जो है हंड्रेड परसेंट है राइट, ठीक है। तो इंडियंस जो है अब इन सबको चाओ म्याओ को क्या कर रहे हैं, पिछाड़ रहे, ठीक है। और ये लोग अब अपने आगे निकलने की, मतलब अपने आगे ही है वैसे स्पोर्ट्स में अभी, लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि इन लोगों को पीछे छोड़े। तो हमारे प्लेयर्स अब उभर के आ रहे हैं। सात्विक चिराग ने जो है इन लोगों ने जीती है क्या, डबल्स की, डबल्स में। और ये जो कोकी वतानबे है ना, ये दो अलग अलग प्लेयर्स नहीं है, ये एक ही प्लेयर है, ठीक है। ये भाई का स्टाइल है, भाई ऐसे लेकर आता है current affairs. कोकी वतनबे एक ही बंदा है और इसने ये देखो, ये डबल्स में सात्विक और चिराग दो जने जीते और सिंगल्स में, सिंगल्स में कोकी वतनबे जीता है। सिंगल्स में, सिंगल्स में और सिंगल्स की मेन कैटेगरी में, मेन कैटेगरी में कौन जीता है, कोकी वतनबे जीता है क्या, आ, ये वाला टाइटल जिसका नाम है Swiss open super 300 badminton singles men category का टाइटल 2023 किसने जीता है, को, कोकी वतनबे ने। और ये जो पान पावी चोचुवांग है, ये भी दो जने नहीं है, ये भी एक ही, एक ही लड़की है, ठीक है, पॉन पावी। और इसने सिंगल्स में विमेन कैटेगरी में, सिंगल्स विमेन कैटेगरी में क्या जीता है इसने, सिंगल्स की विमेन कैटेगरी में इसने जीता है क्या, क्या आ, ये वाला स्विस ओपन सुपर 300 बैडमिंटन का टाइटल 2023 सिंगल्स विमेन कैटेगरी में। समझ में आया नहीं है? देख लेते हैं इनके बारे में ज़रा सा, देखो ज़रा क्या बता रहा है ये। ये है सात्विक और चिराग, है ना, सात्विक और चिराग की जोड़ी है ये। देखो जल्दी से क्या बोल रहा है ये, Satwik Chirag win Swiss Open super 300 title 2023। India's men's doubles badminton pair Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty won the Swiss Open Super 300 title in 2023 held in Basel Switzerland. तो ये वाला कहाँ पर हो रहा था मैच, तो बेजल स्विट्जरलैंड में मैच हो रहा था ये वाला, बेजल स्विट्जरलैंड में। और स्विट्जरलैंड की चैंपियनशिप डबल्स की इंडिया वाले जो है वो जीत चुके हैं, सात्विक चिराग की जोड़ी जीत चुकी है। किसको हराया इन लोगों ने, तो इन लोगों ने हराया चाइना वालों को, चाइना वालों को जो बॉर्डर पर हमें तंग करते रहते, इनको हराया। They beat Ren Jiang Yu and Tan Qiang from China by 21-19 and 24-22। तो रेन जियांग यू और तान कियांग को इन्होंने हराया। Men singles was won by Koki Watanabe, Japan के है जो, ठीक है। तो कोकी वतनबे ने क्या जीता है, मेन सिंगल का टाइटल जीता है। और विमेन सिंगल्स का टाइटल जीता है पॉन पावी चोचुवांग ने, जो कि कहाँ से है, थाईलैंड से, है ना। अपने बच्चों का ऐसे नाम मत रखना, पॉन पावी, ठीक है, गंदा सा लगता है देखो, चोचुवांग, ठीक है, ठीक है। चलो समझ में आ गया। Sir may I take Hindi and English both in CUET exam? It is up to you, if you want to take it you can take it. This is Satwik and Chirag's pair. Hindi में देखो क्या बोल रहा है, सात्विक चिराग ने जीता स्विस ओपन सुपर 300 का खिताब 2023। भारत की पुरुष युगल <coughs> बैडमिंटन जोड़ी सात्विक साईराज रेकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने 2023 में स्विट्जरलैंड के बासेल में आयोजित स्विस ओपन सुपर 300 का खिताब जीता है। उन्होंने चीन के रेन जियांग यू और तान कियांग को 21-19 और 24-22 से हराया। पुरुष एकल कोकी वतनबे जापान ने जीता। 10-15 मिनट।
जापान ने जीता। महिला एकल का खिताब पॉन पावी चोचुवांग थाईलैंड ने जीता है। समझ में आया? समझ में आया तो फटाफट फटाफट से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। सौराष्ट्र गुड मॉर्निंग आपको, जल्दी जल्दी से थोड़ा सा जल्दी करते, ठीक है, किसी और की क्लास लगने वाली है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या, who lifted the inaugural women's Premier League trophy. तो विमेंस प्रीमियर लीग की ट्रॉफी किसने जीती है, तो बता देता हूँ किसने जीती है। विमेंस प्रीमियर लीग की ट्रॉफी जो है मुंबई इंडियंस ने जीती है। फटाफट फटाफट से देखते हैं इसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन है। देखो क्या बोल रहा है, Mumbai Indians won the title of the first season of the women's Premier League played in Brabourne Stadium Navi Mumbai. तो ब्राबोर्न स्टेडियम नवी मुंबई में जो हुई थी वो किसने जीती है, मुंबई इंडियंस ने जीती है ट्रॉफी है। मुंबई इंडियंस ने किसको हराया, तो दिल्ली कैपिटल्स को हराया है ना, सात विकेटों से हराया। Emerging player of the season कौन है, तो यास्तिका भाटिया है मुंबई इंडियंस की। और फेयर प्ले अवार्ड किसको मिला है, तो fair play award Mumbai Indians और दिल्ली कैपिटल्स दोनों को मिला है। Catch of the season, catch of the season Harmanpreet Kaur को मिला है, हरमनप्रीत कौर को। जल्दी जल्दी से देखो थोड़ा सा, ठीक है, बाकी तुम्हारे पास पीडीएफ आ जाएगी तो पढ़ लेना उसमें से। Safari powerful striker of the season कौन है, तो Safari powerful striker of the season जो है वो सोफी डिवाइन है, my favourite player from New Zealand Sophie Devine. देखो अच्छे लग रहे हैं साथ में, ठीक है। तो सोफी डिवाइन को क्या मिला है, सोफी डिवाइन को मिला है Safari powerful striker of the season का अवार्ड। पर्पल कैप मिला है हैली मैथ्यूज को, मुंबई इंडियंस की है। ऑरेंज कैप मिला है मेग लैनिंग को। और most valuable player Hayley Matthews है, हैली मैथ्यूज, ठीक है। हिंदी में देख लेते हैं, हिंदी में नहीं देखते, बस तुम्हें मैं हैली मैथ्यूज दिखा देता हूँ, ये हैली मैथ्यूज है, ठीक है। हिंदी में पढ़ लेना तुम लोग पीडीएफ से, पीडीएफ मिलेगी कहाँ पर, टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, तो उसमें मिलेगी। और मुझसे अगर कुछ भी बातें करनी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। आज की क्लास कैसी लगी वो भी ज़रूर बताना मुझे। छोटू कुमार गुड मॉर्निंग आपको बहुत बहुत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो किस बारे में, who won the gold in IBA women's world boxing championship 2023, और ये आ, किसने जीता है, 48 केजी कैटेगरी में, 48 केजी कैटेगरी में तो ये नीतू घंघास ने जीता है 48 केजी कैटेगरी में, ठीक है। किसने जीता है, नीतू घंघास ने जीता है बॉक्सिंग चैंपियनशिप। देखो ये है नीतू घंघास, देखो क्या बोल रहा है जल्दी जल्दी से, तो ये बोल रहा है कि Indian women boxer Nitu Nitu Ghanghas has clinched gold in the 48 KG category of the IBA women's world boxing championship 2023 held at the KD Jadhav hall IG stadium New Delhi. तो न्यू दिल्ली में इंदिरा गांधी स्टेडियम में जो के डी जाधव हॉल है वहाँ पर ये बॉक्सिंग चैंपियनशिप चल रही थी, जिसमें नीतू घंघास ने जीता है गोल्ड मेडल। चार लड़कियां, चारों लड़कियों ने गोल्ड मेडल जीता है। इसने किसको हराया, तो अल्टेट अल्टंत सेटसेग लुत्सियान खान को हराया इसने, जो कि मंगोलिया से थी, और फाइव जीरो से हराया। और इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो लुआसन स्विट्जरलैंड में है। और प्रेसिडेंट कौन है, उमर क्रेमलेव है। और इसको कब फाउंड किया गया था, it was founded in 1946, 1946 में इसको फाउंड किया गया था। जल्दी से देखते हैं आगे, ठीक है। 75 केजी कैटेगरी में कौन जीता है? सेम बॉक्सिंग चैंपियनशिप। तो 75 केजी कैटेगरी में लवलीना बोरगोहेन जीती है, लवलीना बोरगोहेन। तो लवलीना बोरगोहेन जो ये बॉक्सिंग चैंपियनशिप है, वर्ल्ड चैंपियनशिप, तो इसमें 2018 और 19 में भी पार्टिसिपेट करी थी, लेकिन उसमें ब्रॉन्ज मेडल था इसका। और टोक्यो ओलंपिक्स में भी इसका ब्रॉन्ज मेडल है, लेकिन पहली बार ये वर्ल्ड चैंपियन बनी है और इसने लवलीना बोरगोहेन ने क्या कर दिया है, अब उठा ली है वर्ल्ड चैंपियनशिप की ट्रॉफी। जल्दी जल्दी से देखते हैं, देखो क्या बोल रहा है, ये है लवलीना बोरगोहेन, है ना। देखो इसके बारे में, India's Lovlina Borgohain defeated Australia, Australia की कैटलिन पार्कर को हराया इसने 75 केजी को गोल्ड जीतने के लिए और बॉक्सिंग चैंपियनशिप बनने के लिए। आ, यही चीज़ बता रही है कि 2018-19 में इसने क्या करा है, ब्रॉन्ज मेडल जीता था, लेकिन गोल्ड मेडल कभी इसके पास नहीं आया था। तो पहली बार गोल्ड मेडल आया इसके पास और वर्ल्ड चैंपियन बनी है, है ना, वर्ल्ड चैंपियन, ठीक है। चलो देखो ये चार लड़कियां, इन चारों लड़कियों का नाम याद रखना, कौन सी कौन सी, नीतू घंगस जो 48 केजी में गोल्ड लेकर आई है, लवलीना बोरगोहेन जो 75 केजी में गोल्ड लेकर आई है, निखत जरीन, निखत जरीन ये 50 केजी में गोल्ड लेकर आई है, और स्वीटी बुरा, स्वीटी बुरा ये 81 केजी में गोल्ड लेकर आई है। तो चारों के चारों गोल्ड मेडल जीत कर आए। समझ में आ रहा नहीं आ रहा, है ना। चलो ठीक है, बढ़े आगे। कुछ बचा है क्या? कुछ नहीं बचा, ठीक है, अपना सब कुछ खत्म हो गया। अब इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो, क्या आज से प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हो रहा है, और प्रतिज्ञा बैच जो है बहुत ज़्यादा, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर प्रतिज्ञा बैच में अगर अभी तक आप लोगों ने सीयूईटी के लिए एनरोल नहीं किया है तो फटाफट फटाफट से एनरोल करिए, ठीक है। मेरी गारंटी है, क्योंकि टीचर्स जो है बहुत ज़्यादा मेहनत कर चुके हैं और रिजल्ट लाने के लिए प्रतिज्ञा बैच के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। तो मेरी मान के प्रतिज्ञा बैच में अगर एनरोल कर सकते हो कर लो, क्योंकि ये वाला टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा क्रुशियल टाइम पीरियड है, ठीक है। जल्दी से देखो प्रतिज्ञा बैच में एनरोल करने के लिए क्या करना है आपको। तो प्रतिज्ञा बैच जो है ये आज से ही स्टार्ट हो रहा है, आगे ना, क्योंकि आज 1 अप्रैल है और 1 अप्रैल 2023 से ही स्टार्ट हो रहा है। इसमें एनरोल करने के लिए आपको जो कोड यूज़ करना है, कोड यूज़ करना है, वो कोड क्या यूज़ करना है आप लोगों को, वो कोड यूज़ करना है आप, आप लोगों को वाई सेवन फोर टू का। कौन सा कोड यूज़ करना है? वाई सेवन फोर टू, जो कि मेरा ही कोड है, ठीक है। इसको इस्तेमाल करेंगे आपको मिलेगा बम्पर डिस्काउंट, बहुत बड़े लेवल का डिस्काउंट मिलने वाला है आप लोगों को, ठीक है। अब ध्यान सुनो जो मैं बताने जा रहा हूँ, Y seven four two important important बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मैं खुद इसमें जो है आप लोगों को क्या पढ़ाऊँगा, आप लोगों को पढ़ाऊँगा पॉलिटिकल साइंस, हो सकता है कि current affairs भी पढ़ाऊँ मैं आप लोगों को इसमें, ठीक है। तो ये चीज़ आ, क्या करना, इसमें एनरोल वगैरह कर लेना। कैसे एनरोल करना है बता देता हूँ मैं आप लोगों को। आप लोगों को क्या करना है, इसमें जाना है किसमें, गूगल में। जैसे ही गूगल में जाए जाओगे आप लोग तो वैसे ही आपको क्या मिलेगा, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन टाइप कर देना। जैसे अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डालोगे तो ऐसी कुछ स्लाइड बनी आएगी आपके सामने, इसके ऊपर क्लिक कर देना।
ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आएगा, ऑल कोर्सेज के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे वैसे ही अंडर ग्रेजुएट एग्जाम दिखेगा आपको, और इस साइड में C U T, C U E T दिखेगा आपको, सी यू ई टी पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही सी यू ई टी आपको लोगों को दिखेगा तो आपके पास बहुत आ, सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, है ना, सी यू ई टी महापैक वगैरह वगैरह। लेकिन आप लोगों को क्या करना है, जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग साइंस स्टूडेंट हो, आर्ट्स स्टूडेंट हो, कॉमर्स स्टूडेंट हो, जैसे भी हो, ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें देख लेना। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि आप लोग क्या हो, आप लोग साइंस स्टूडेंट हो, तो सी यू ई टी 2023 साइंस के ऊपर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर प्रतिज्ञा बैच दिखेगा। देखो ज़रा दिख रहा है क्या प्रतिज्ञा बैच, ये रहा प्रतिज्ञा बैच, इधर भी है प्रतिज्ञा बैच, उधर भी है। तो दो प्रतिज्ञा बैचेस है, एक में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो करवाया जाएगा सिर्फ, और एक में सिर्फ और सिर्फ physics chemistry maths bio general test English और हिंदी करवाया जाएगा, ठीक है। तो इस वाले पे क्लिक कर लीजिए आप लोग, किसी में भी जो भी आपको पसंद हो। इसके सारे के सारे हाईलाइट्स और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है, कौन कौन पढ़ाएगा, क्या क्या पढ़ाएगा, किस क्यों क्यों लेना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अरे ठीक है, और एनरोल करने के लिए क्या करो, एनरोल करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, एनरोल करने के लिए आपको बाय नाउ पे जाना पड़ेगा। बाय नाउ पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको दो हज़ार चार सौ निन्यानवे का ये वाला कोर्स है। अगर आप लोग डालेंगे कोड मेरे वाला, जो कि है क्या, जो कि है नहीं आ रहा है क्या, चलो यहाँ पर आप लोग जैसे वाई सेवन फोर टू डालेंगे तो आपको इक्कीस बाईस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, बहुत सारा बम्पर डिस्काउंट। अगर आप लोग चाहते हैं कि एकदम एक्सक्लूसिव तरीके से आप लोगों की पढ़ाई हो, एक्सक्लूसिव एकदम बढ़िया तरीके से, ठीक है, तो ठीक है, आई होप कि सारी की सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। वाई सेवन फोर टू याद रखना, जो कि अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का उल्टा है, ठीक है। जैसे आप लोग उस कोड को डालेंगे, है ना, इसके आगे वाई लिख देना बस और उल्टा लिख देना वाई सेवन फोर टू, ठीक है। तो आई गेस कि आप लोगों को आज वाला जो आ, क्लास है आपको बहुत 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 पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए बहुत सारा प्यार। कल सुबह सात बजे आप मिलेंगे मार्च के टोटल सारे के सारे current affairs के साथ। तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है क्या, जय हिंद।